नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। UPPSC 2025 की ऑफिशियल वैकेंसी का notification आ सकता है जनवरी 2025 के स्टार्टिंग में। और जैसा कि इस बार से आयोग ने भाई डिसाइड किया है कि एक साल के अंदर ही वैकेंसी पूरी करानी है, इसका मतलब अब हर बार UPPSC का ऑफिशियल notification आया करेगा जनवरी के स्टार्टिंग में, ठीक है। उसका PRELIMS एग्जाम करीबन मार्च अप्रैल में हुआ करेगा, उसका MAINS एग्जाम करीबन जुलाई अगस्त में हुआ करेगा और फाइनली उसका जो है इंटरव्यू करीबन सितंबर अक्टूबर तक करा के ईयर के एंड तक रिजल्ट भी दे दिया करेंगे। तो UPPSC आयोग बहुत ही ज्यादा डायनामिक बन चुका है, बहुत बड़े-बड़े चेंजेस लगातार लेता जा रहा है। अगर किसी को भी PCS की तैयारी करनी है उसके लिए ये strategy वीडियो है, सब कुछ इसमें बताया गया है कि भाई PCS का syllabus क्या होता है, तैयारी में कितना टाइम आपको देना चाहिए, three stage strategy क्या है, कौन-कौन सी टाइप की पोस्ट होती है, पैटर्न क्या है, syllabus क्या होता है, ठीक है, PRELIMS की और MAINS की तैयारी एक साथ कैसे करें, ठीक है, सारी चीजें इसमें मैं बताने जा रहा हूं, पूरी स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक पूरा वीडियो जरूर सुन लीजिएगा। जिन जिन लोगों को uppsc 2025 की तैयारी पूरी अभी से शुरुआत करनी है और इस तरह से करनी है कि सिर्फ और सिर्फ उनका टारगेट है सिलेक्शन लेना। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि भाई इस एग्जाम का UPPSC का पैटर्न क्या है। ये तीन स्टेज की प्रोसेस है। सबसे पहले होता है PRELIMS, ये एक एलिमिनेशन स्टेज है। इसमें सिर्फ और सिर्फ आयोग ये चेक करता है कि भाई कौन-कौन से लोग MAINS दे रहे हैं, और PRELIMS के मार्क्स कभी भी रैंकिंग, जो फाइनल रैंकिंग होती है उसमें नहीं जोड़े जाते हैं। PRELIMS में दो पेपर होते हैं, एक होता है जीएस का, एक होता है सीसेट का। जीएस में 150 क्वेश्चन आते हैं, 200 नंबर का पेपर होता है, 1/3 निगेटिव मार्किंग होती है और जीएस वाले पेपर से ही कट ऑफ होता है, सारे क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड होते हैं, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं। सीसेट दूसरा पेपर होता है PRELIMS का, जिसमें 100 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, उसी में 100 क्वेश्चन में English, Hindi, math, aptitude, reasoning और इंटरपर्सनल स्किल आता है। लेकिन सीसेट वाले में 100 क्वेश्चन होते हैं, 200 नंबर का पेपर होता है, 1/3 निगेटिव मार्किंग होती है और सीसेट वाला पेपर हमेशा क्वालिफाइंग होता है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका यह मतलब हुआ कि भाई उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको 33% नंबर लाने हैं बस। सीसेट के पेपर में सिर्फ उतना ही करना है जितने से आपका क्वालिफाई हो सके, उससे ज्यादा उसमें नहीं करना है। तो ये हो गया पूरा pre. लेकिन pre के मार्क्स से फाइनल रैंक नहीं मिलती है। जितनी भी PCS की पोस्ट है सबके लिए मैं बता रहा हूं, pre plus mains plus interview, तीन स्टेज की प्रोसेस है। जब आप लोग pre में सिलेक्ट हो जाते हैं, pre में कितने लोग सिलेक्ट होंगे ये भी इंपॉर्टेंट है भाई। जितनी भी वैकेंसी आती है उनका सिर्फ 15 गुना लोग pre में सिलेक्ट किए जाते हैं, ठीक। तो 15 गुना लोग pre में सिलेक्ट होकर MAINS में चले जाते हैं। MAINS में है 1500 नंबर, यही सब कुछ है, यही पूरी कृपा अटकी है, ठीक है। MAINS में क्या होता है कि जीएस 1 से लेकर 6 तक के 6 पेपर होते हैं, हर पेपर 200 नंबर का होता है और करीबन उसमें 20-20 सवाल आते हैं।
आठ आठ नंबर के दस और बारह बारह नंबर के दस, एक सौ पच्चीस वर्ड के आठ नंबर वाले होते हैं, दो सौ वर्ड के बारह नंबर वाले होते हैं। तो छह पेपर हो गया जीएस के, यानी कि बारह सौ नंबर के, दो दो सौ नंबर का हर एक पेपर। डेढ़ सौ का एसे, डेढ़ सौ का सामान्य हिंदी। यहाँ पे ये जरूरी बात समझने की है कि सामान्य हिंदी जो मेंस में पेपर होता है पीसीएस में, इसके मार्क्स फाइनल रैंकिंग में इंक्लूड किए जाते हैं। तो 1500 नंबर का यहाँ पे इस तरह से मेंस हो गया, 1200 का जीएस, छह छह सौ, ए, सॉरी, छह पेपर दो दो सौ के, ठीक, डेढ़ सौ ए से डेढ़ सौ हिंदी, तो 1500 नंबर का हो गया मेंस। यहीं पे सब कुछ है, पूरा नॉलेज टेस्ट आपका यहीं से होना है। कोई भी जो रैंक है उसमें पूरा यहाँ के ही मार्क्स डिसाइड करते हैं आपको कि कौन सी रैंक आप पा रहे हैं। उसके बाद में जब आप मेंस भी क्वालिफाई कर जाते हैं, मेंस में कितने लोग क्वालिफाई किए जाते हैं, जितनी पोस्ट होती हैं उनका तीन गुना। तो मेंस से कितने लोग सिलेक्ट होंगे, सिर्फ पोस्ट का तीन गुना। फिर उन सभी लोगों का इंटरव्यू लिया जाता है। इंटरव्यू सिर्फ और सिर्फ पर्सनालिटी टेस्ट होता है। अगर आपने प्री और मेंस की तैयारी इस वाले थ्री स्टेज स्ट्रेटजी के वीडियो के हिसाब से पूरी करी है तो अपने आप इंटरव्यू के काबिल आप बन जाते हैं। और दूसरी बात यह भी है कि भाई इंटरव्यू में पर्सनालिटी टेस्ट होता है, तो पर्सनालिटी कोई रातों रात जो है नहीं बन सकती है। पर्सनालिटी एक तो ये टेस्ट हो गया, कई सारे जो है वो तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, कुछ करंट के भी पूछ लेते हैं, कभी हॉबीज पूछ लेते हैं, मतलब कई सारे इंस्टेंट क्वेश्चन भी होते हैं। तो उसमें जो है सौ नंबर अटके रहते हैं। उसमें अगर आप नॉर्मली भी दे दें तो करीबन चालीस पचास नंबर मिल जाते हैं, थोड़ा ठीक ठाक हो जाए तो साठ सत्तर मिल जाते हैं। बस कोई बदतमीजी ना करे तो आराम से इंटरव्यू निकल जाता है। ये है पूरा पैटर्न। फाइनल सिलेक्शन किससे होता है? पंद्रह सौ का मेंस और सौ नंबर का इंटरव्यू। सोलह सौ नंबर से फाइनल रैंकिंग डिसाइड होती है, कौन SDM, dsp, बीडीओ और जितने भी पोस्ट होते हैं उन सब में, ठीक है। अच्छा, इंटरव्यू के लिए एक चीज और है कि भाई इंटरव्यू जब भी होता है तो उससे डेढ़ दो महीने पहले के अगर आप करंट अफेयर थोड़ा सा पढ़ लें तो करंट अफेयर के मैक्सिमम सवाल पूछे जाते हैं। दूसरी बात यह भी है कि भाई प्री और मेंस की तैयारी तो एक साथ ही होती है हमेशा, है ना। तो अगर आप प्री मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आप ऑलरेडी करंट अफेयर, जीएस उन सब की अगर आप थ्योरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग इस थ्री वाले थ्री स्टेज स्ट्रेटेजी वाले वीडियो से कर लें तो इंटरव्यू आप अपने आप निकाल लेते हैं। कई बार जो है हर बार जब भी रिजल्ट आता है पीसीएस का, देखिए हमारा कोई मॉक टेस्ट नहीं चलता है इंटरव्यू के लिए, मॉक इंटरव्यू हम नहीं करते हैं, लेकिन जब भी आप जैसे ही मेंस में सिलेक्ट होते हैं उसके बाद हम फ्री इंटरव्यू गाइडेंस देते हैं, उसी में करंट अफेयर जो भी चीजें मेंस की जरूरत होती है, पिछले सालों की ट्रांसक्रिप्ट वगैरह वो सब हम वहीं दे देते हैं। और हमारे ही टॉपर्स जो पिछले साल बने होते हैं वो आपको गाइड कर देते हैं, पूरा बिल्कुल तैयार करके मजबूत कर देते हैं। वो उतना कर देते हैं कि अगर आप बिना डरे इंटरव्यू देने जाए तो आराम से आप एवरेज से काफी ज्यादा नंबर लाके इंटरव्यू भी बढ़िया नंबरों से क्लियर कर सकते हैं और अच्छी रैंक पा सकते हैं। इस तरह से है ये, ठीक है। अब देखिए थ्री स्टेज स्ट्रेटजी ये है क्या, इसका मतलब है कि अगर आप लोग अभी से फॉलो करेंगे यूपी पीसीएस के लिए, यूपी पीसीएस के का एग्जाम करीबन अगर आप आठ नौ महीने लग के पढ़ाई कर लें, लग के का मतलब है शुरुआत करें छह सात घंटे से और धीरे धीरे आठ नौ घंटे पे आ जाए, आठ घंटे मेरे हिसाब से ठीक है। डेली रेगुलरिटी कंटिन्यूटी जरूर बना के रखनी है, डेली पढ़ना पड़ेगा। पीसीएस की तैयारी का मतलब है कि भाई कुछ फिक्स चीजों को पढ़ के लगातार आप प्रैक्टिस करके, लगातार रिवीजन करके, डेली कंटिन्यूटी रेगुलरिटी के साथ पढ़ाई करके अगर आप करीबन 9 महीने से एक साल कर लेंगे इतनी पढ़ाई तो आराम से पीसीएस, यूपीपीसीएस का एग्जाम निकाला जा सकता है। लेकिन यहाँ पे यह समझना जरूरी है कि आपको इंटेलिजेंट, ऐसा नहीं कि भाई बहुत ज्यादा आईक्यू होना चाहिए तभी पीसीएस बनोगे, आपको डेलीजेंट लेकिन जरूर बनना पड़ेगा, डेली पढ़ना पड़ेगा, डेली कटना पड़ेगा और मन लगा के पढ़ना पड़ेगा। जीएस को इस तरह से पढ़ना है कि आप उसकी समझ डेवलप करें, क्योंकि समझ डेवलप नहीं हुई ना तो आप चाहे जितना भी पढ़ लो, प्री से पहले भी आपको जो है प्रैक्टिस, पढ़ाई, रिवीजन करनी है। कुछ सवाल जो है उसमें स्मार्ट एलिमिनेशन से होते हैं, तो इसीलिए जीएस टॉपिक की समझ जरूरी है। अभी आपके पास बहुत टाइम है, अभी 2025 वालों के लिए बहुत टाइम है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सारी चीजें बिल्कुल आराम से मैं बता रहा हूं इस वीडियो में, ध्यान से सुनिए पूरी चीजें और स्ट्रिक्टली इंप्लीमेंट कर लेंगे, आराम से आप सिलेक्ट हो सकते हैं। चाहे आप हमारे paid group में आए और एडमिशन लेके एक जगह वन स्टॉप डेस्टिनेशन में तैयारी कर सकते हैं, और या फिर studyforcivilservices के free videos, YouTube channel, Telegram में जो हमारा डेली फ्री इनिशिएटिव आते हैं, करंट करंट सब रिवीजन कराते रहते हैं, सीएस डेली क्विज में क्विज वगैरह की प्रैक्टिस करते रहते हैं। तो ये सारी चीजें फॉलो करके free initiative studyforcivilservices से फॉलो करके भी आप पीसीएस 2025 का एग्जाम पूरा निकाल सकते हैं।
वर्ष 2025 में होने वाले UPPSC अपर PRELIMS एग्जाम की तैयारी के लिए फाउंडेशन बैच शुरू हुआ है, जिसमें जीरो से तैयारी आप शुरू कर सकते हैं। studyforcivilservices का ये बैच लेटेस्ट शुरू हुआ है 11 सितंबर 2024 से। इसका strategy वीडियो ग्रुप में दिया गया था 12 सितंबर को, और 12 सितंबर को जो strategy वीडियो आपको मिल रहा है वो यही strategy वीडियो है। इसको शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। ग्रुप के सारे फीचर्स, uppsc एग्जाम की विशेषताएं क्या हैं, PRELIMS कैसे निकलेगा, लॉन्ग टर्म strategy क्या है, strategy को तीन टुकड़ों में कैसे तोड़ सकते हैं, first stage, second stage, third stage. First stage की क्या strategy रहेगी। आप अभी से ग्रुप में अगर एंटर हुए हैं 11 सितंबर के बाद 20 सितंबर तक, 25 सितंबर तक भी एडमिशन अगर लेते हैं तो किस तरीके से शुरू कर सकते हैं, क्या यहाँ पे एकदम बेसिक से आपको शुरुआत करना है, डेली बेसिस पर कितना स्टडी करना है, टाइम मैनेजमेंट कैसे होगा, सब्जेक्ट मैनेजमेंट कैसे होगा, सब कुछ यहाँ पर strategy में बताया गया है। शुरू से लेकर आखिर तक इसको देखिएगा आप। Strategy शुरू करने से पहले हमारे ग्रुप की जो विशेषताएं इसके बारे में थोड़ा सा एलेबरेट करेंगे, थोड़ा सा समय लेकर के, जिससे आपको बाद में कंफ्यूजन ना बनी रहे। सबसे पहला है फुल फ्लेक्सिबिलिटी। फुल फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब ये है कि ये टेलीग्राम ग्रुप चूंकि टेलीग्राम में ही चलने वाले हैं, किसी ऐप में नहीं चलेंगे, तो उसमें कोई सर्वर का इशू नहीं रहता है कि सर्वर जो है लोड नहीं ले पा रहा है या फिर आपको जो है एक्सेस करने में दिक्कत हो रही है। टेलीग्राम एक थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म है। आगे हम कोशिश कर रहे हैं अगले एक दो वर्षों में ये सारी चीज़ें आपको studyforcivilservices के नेटिव ऐप में प्रोवाइड कराएं जो हमारे थ्रू रन किया जाएगा। लेकिन उससे पहले टेलीग्राम जो कि एक रिलायबल थर्ड पार्टी सोर्स है, वहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप हमने क्रिएट किया है। कोई यहाँ पे आपको सर्वर का इशू नहीं है या फिर एक पर्टिकुलर समय पे पर्टिकुलर ऐप को खोल करके बैठने को आपको जरूरत नहीं पड़ती है। इसमें ग्रुप में स्टडी मटेरियल आता रहेगा, आपको स्टडी करते जाना है। अब रिकॉर्डेड वीडियोस इसमें दिए जाएंगे, आगे रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे।
वो रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स वहीं पर पड़े रहते हैं, कहीं भी परेश नहीं करते हैं या फिर गायब नहीं होंगे। पूरे कोर्स के ड्यूरेशन के दौरान कभी भी आप एक्सेस कर सकते हैं। तो मान लीजिए कहीं फंस गए एक दो दिन के लिए या एक दिन आपका ऐसे कुछ खराब चला गया किसी पर्सनल कार्डों की वजह से, तो आगे स्टडी रिज्यूम करने में कोई यहाँ पे डिफिकल्टी या हिंड्रेंस महसूस नहीं करेंगे आप। फुल फ्लेक्सिबिलिटी है, लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी के कुछ लोग गलत मतलब निकाल लेते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब ये नहीं कि छह महीने आप कुछ नहीं पढ़ रहे हैं सिलेक्ट हो रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब होता है कि टाइम यहाँ पर जो है फ्लेक्सिबल है, टाइम आपको देना पड़ेगा। आप सुबह की जगह रात में, रात की जगह सुबह में, सुबह रात की जगह दिन में पढ़ सकते हैं। दो बजे आप कुछ दूसरे काम चले गए, रात में चार बजे पढ़ सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप खोल करके। ये फ्लेक्सिबिलिटी है। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब ये नहीं कि डिसिप्लिन तोड़ना है, डिसिप्लिन को मैनेज करना है एक तरीके से। ये फ्लेक्सिबिलिटी आपको studyforcivilservices के अलावा और कहीं नहीं मिलती है। कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग पर हमने हमेशा से फोकस किया है, चाहे सात आठ साल पहले पहला ग्रुप चला हो या फिर ये करीब आठ वर्षों बाद हम ये 2025 के लिए खोल रहे हैं। फ्लेक्सिबिलिटी के साथ कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग यहाँ पर मिलती है। इसका मतलब ये है कि जैसे आप इस समय ग्रुप एंटर हुए हैं ग्यारह सितंबर को और एग्जाम आपका बहुत दिन बाद होना है, तो आप कभी भी ये नहीं आप महसूस करेंगे कि जो सपोर्ट हमने आपको सितंबर मंथ 2024 में दिया था उससे कमतर सपोर्ट हम आपको छः महीने बाद दे रहे हैं। कहने का मतलब आप समझिए कि हमारे जितने भी एजुकेटर हैं, जितने भी studyforcivilservices की टीम जिनको हम आपकी सेवा में डिप्यूट करेंगे, वो उतने ही इंथुसियाज्म से, उतने ही उत्साह से आपको सर्व करने में लगातार काम करेंगे। जो उन्होंने एडमिशन लेते वक्त या एडमिशन लेने के दिन आपको जो चीज़ें बताई थी वही चीज़ें लॉन्ग टर्म तक एग्जाम होने तक फॉलो की जाती हैं और उसको मेंटेन किया जाता है। रेगुलर करंट अफेयर आपको मिलेगा, डेली करंट अफेयर मिलेगा, मंथली करंट अफेयर मिलेगा, पेड क्विज ग्रुप में क्विज आती है। और अगर जरा सा भी कोई समस्या होती है, जैसे यूपीपीएससी का एग्जाम पोस्टपोन हुआ था, इसमें हमारा कोई लोकस नहीं, ना ही हमारी कोई जिम्मेदारी बनती है लीगली मॉरली कि हम बैच को एक्सटेंड करें बिना फी लिए हुए। लेकिन हमने 2024 बैच को एक्सटेंड किया, एक नहीं बल्कि दो बार। पहले एग्जाम मार्च में होना था, आपको पता है, फिर जुलाई में कहा गया था कि एग्जाम हो सकता है, लेकिन फाइनली एग्जाम कब होने जा रहा है, नेक्स्ट मंथ अक्टूबर में। तो 2024 का जो फाउंडेशन बैच चल रहा था उसको हमने एक्सटेंड किया दो बार बिना किसी फी लिए हुए। जहां तक हमारा जो कह सकते हैं इंस्टीट्यूट और उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अलाउ करता है कि हम बैच को एक्सटेंड करें, बिना फी लिए हम बैच को एक्सटेंड करते हैं और सर्विसेज जो है लगातार वैसे ही प्रोवाइड करवाते रहते हैं। जबकि इसमें सिर्फ आयोग का जो है जिम्मेदारी है, आयोग ने जो है एग्जाम को आगे बढ़ाया था, इसमें हमारा कोई लोकस नहीं, फिर भी हमने जो है बिना किसी फी चार्ज किए हुए एग्जाम को देखते हुए अपने बैच की सर्विसेज को एक्सटेंड किया बिना कोई एक्स्ट्रा रिम्यूनरेशन चार्ज किए हुए। कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग का मतलब है कि स्टडी मटेरियल लगातार आपको मिलता रहेगा जब तक हमारा कमिटमेंट है। जैसे एग्जाम तक कमिटमेंट है तो एग्जाम तक स्टडी मटेरियल मिलेगा। प्रैक्टिस रिसोर्सेज जो अपडेट होकर के मिलते हैं, जैसे 2024 का जो पेड बैच है उसमें हमने जितने टेस्ट सीरीज का कमिटमेंट किया था वो मार्च तक करा चुके थे, लेकिन हमने फिर से कुछ फ्रेश टेस्ट आपको उपलब्ध कराए हैं 2024 के लिए। तो प्रैक्टिस रिसोर्सेज भी आपको लेटेस्ट मिलते रहते हैं और उसके अलावा जो डाउट क्लियरेंस वाला सपोर्ट है वो भी आपको मिलता रहता है लगातार। जब तक हमारा कमिटमेंट होता है डाउट क्लियरेंस आपको मिलता रहता है और उतने इंथुसियाज्म के साथ उतना ही इंटरेस्ट लेकर के हमारी टीम आपके डाउट सॉल्व करती है, जैसा पहले दिन किया होगा। अभी ये स्ट्रेटजी वीडियो मिला है, लेकिन लगातार आपको ग्रुप में मैसेजेस मिलते रहते हैं। कई बार हम लोग लाइव सेशन भी करते हैं। लाइव सेशन का एक प्रावधान हमने कर दिया है कि जब जब हमारी टीम जरूरी समझती है एक लाइव सेशन के थ्रू आपको गाइड करती है। और ये टेलीग्राम में ही होता है, अलग से कहीं ज्वाइन नहीं करना पड़ता यूट्यूब में। तो लाइव सेशन के थ्रू आप डिस्कस कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं।
और आखिरी चीज़ जो लिखी है वन स्टॉप डेस्टिनेशन, ये तो आपको हमने हमेशा ही क्लियर किया है कि अगर studyforcivilservices के पेड बैच में आते हैं तो सिर्फ यहीं की चीज़ें आपको स्टडी करनी है। जितना एग्जाम के लिए जरूरी है वो सब आपको एक जगह पर मिल जाता है। आपको अदर ना कहीं स्टडी करने की ज़रूरत होती है और ना ही उसकी नीड होती है। मतलब कुल मिलाकर कि अदर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, अगर जाएंगे भी तो आपका नुकसान है, क्योंकि जितना यहाँ पे दिया जाएगा वही सफिशिएंट होता है। आप टाइम वेस्ट मत करिए इधर उधर। कुछ लोग ग्रुप में आकर के भी कई बार इधर उधर के सवाल पूछते हैं कि कौन सा यहाँ पे बुक ले लें, कौन सा पीवाईक्यू ले लें। अरे भाई, जब आप ग्रुप में आए तो सब कुछ यहाँ पे मिलेगा आपको। प्रैक्टिस रिसोर्स से लेकर के, आपको प्रैक्टिस रिसोर्स से लेकर के, स्टडी मटेरियल से लेकर के, और अभी जैसे बेसिक हम लोग करा रहे हैं तो बेसिक में पहले हम लोग केवल बुक्स देते थे और उसको पढ़ने का तरीका बताते थे, लेकिन अब बेसिक मटेरियल के भी हमने रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर यहाँ पर देना शुरू कर दिया है। रिकॉर्डेड लेक्चर आपको बेसिक स्टडी मटेरियल के भी मिलने लगे हैं paid group में, तो आपको अदर कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं होती। हाँ, कुछ एक पापा वीडियो फ्री हैं और वो अगर रिलेवेंट होते हैं तो हम उसका आपको रेफरेंस देते हैं कि आप हमारे चैनल से देख सकते हैं, और कहीं पर भी आपको इधर उधर जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। कोई हम ज़्यादा बुक भी रिकमेंड नहीं करते हैं। बेसिकली लक्ष्मीकांत आपको रिकमेंड की जाती है, आप उसको लेकर के पढ़ सकते हैं, अदरवाइज कहीं सर कहीं पर भी इसकी जो ओपन सोर्स पीडीएफ है वो जुगाड़ सकते हैं, मिल जाती है। और इसके अलावा और कुछ भी हम आपको ना खर्चा बताते हैं, एक्स्ट्रा स्टडी मटेरियल होता है वो पीडीएफ फॉर्म में होता है, ये आपके ऊपर है कि आप उसे अपने खर्चे पर प्रिंट करना चाहते हैं कि नहीं। जो लोग भी आई स्ट्रेन से बचना चाहते हैं या फिर जो अफोर्ड कर सकते हैं बिल्कुल अपने खर्चे पर प्रिंट करते हैं और कर भी सकते हैं आगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर रहता है, आपको अलग से कहीं नहीं पढ़ना पड़ेगा। आप लोग अगर मुझसे पूछे कि स्टडी मटेरियल के लिए या फिर करंट अफेयर के लिए और कहीं देख सकते हैं या फिर नीड होगी, तो नीड नहीं है, क्योंकि आप studyforcivilservices के आए हैं और आपको पढ़ना भी नहीं चाहिए क्योंकि टाइम वेस्ट होता है फालतू में, और आप यहाँ का स्टडी मटेरियल भी अच्छे से नहीं पढ़ पाते हैं कई बार। जिन लोगों ने फुल paid group लिया है उनको क्विज ग्रुप के अलावा दो ग्रुप में जोड़ा गया होगा। एक स्टडी, स्टडी मटेरियल वाला ग्रुप होगा जिसमें आपको पीडीएफ वगैरह दिख रही होंगी, बेसिक बुक की पीडीएफ दिख रही होंगी। आप उसमें थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्म भी करने लगे होंगे कैसे पढ़ना है, किस किससे शुरुआत करनी है, कौन सी पीडीएफ प्रिंट कर लें, डेली करंट अफेयर आ रहा है कैसे पढ़ना है, मंथली जो आता है उसको पढ़ने की अप्रोच क्या रखनी है, सब कुछ बताऊंगा मैं इसी स्ट्रेटजी वीडियो में, बिल्कुल धैर्य के साथ देखते रहिए। सेकंड वीडियो डाउट क्लियरेंस वाला, मतलब सेकंड ग्रुप जो है डाउट क्लियरेंस वाला ग्रुप है, इसमें आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। डाउट पूछने का तरीका क्या है, कैसे डाउट का रिप्लाई किया जाता है, सब मैं अभी आपको एक एक करके शो करने वाला हूँ। आप ग्रुप से जुड़ गए हैं ये इंश्योर कर लीजिएगा। ग्रुप में आ गए और फिर क्या करना है, स्ट्रेटजी वीडियो आप ऑलरेडी देख रहे हैं, paid group में स्टडी मटेरियल कैसे देखने वाला वीडियो देखना पड़ेगा। उसके बाद आपको मैक्सिमम चीज़ें समझ में आ जाएंगी, फिर आपका डेली बेसिस पर, अ, स्टडी प्लान शुरू हो जाएगा। फर्स्ट स्टेज का, फर्स्ट स्टेज क्या है, सेकंड स्टेज क्या है, थर्ड स्टेज अभी एक एक करके यहाँ पे बताने वाले हैं। कमिटमेंट पीडीएफ के बारे में दिया हुआ है, क्या क्या कमिटमेंट हमारी है, उसके टेस्ट सीरीज का शेड्यूल क्या है, क्विज ग्रुप में कैसे चलता है, वो सब अभी एक एक करके बताएंगे। सबसे पहले ग्रुप के फीचर्स यहाँ पर समझ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे डेली करंट अफेयर की। डेली करंट अफेयर या फिर डेली न्यूज़पेपर या किसी भी तरीके से डेली न्यूज़ कवर करने के लिए, UPPSC स्पेसिफिक न्यूज़ कवर करने के लिए अब आपको इधर उधर कोई सोर्स देखना नहीं पड़ेगा, क्योंकि daily current affair PDF form में आपको मिल जाया करेगा। डेली बेसिस पर तीन या चार बजे तक अपलोड कर दिया जाता है ये।
और कभी गैप होता है तो नेक्स्ट डे इसमें कवर करा दिया जाता है, कोई इमरजेंसी हो गई हमारी टीम में से, वैसे ऐसा होता नहीं है। अगर मान लीजिए कि न्यूज़पेपर ही नहीं छपे हैं किसी दिन, जैसे फेस्टिवल टाइम में होता है तो उस दिन न्यूज़ नहीं आती है, और अगर उस दिन का भी कोई इंपॉर्टेंट इवेंट रहता है तो अगले दिन कवर करा दिया जाता है। वीकली ऑफ रहता है संडे को, संडे को आपको डेली करंट अफेयर नहीं मिलता है। और संडे का जो भी इवेंट होता है, मान लीजिए कोई स्कीम लॉन्च हुई, कोई इवेंट हुआ, कोई समिट हुई संडे के दिन, तो उसको मंडे में आप कवर होता हुआ पाएंगे। मंडे की पीडीएफ थोड़ी सी बड़ी होती है इसीलिए, ठीक है। डेली करंट अफेयर आपको हमारे ग्रुप में ही मिलेगा, इसका वीडियो भी आता है ओनली करंट अफेयर वाले चैनल पर, वो शायद शाम तक आता है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रयास करिएगा पीडीएफ से ही पढ़ें। पीडीएफ से कैसे पढ़ना होता है सब अभी मैं एक एक करके बताऊंगा, अभी खाली फीचर सुनते समझते चलिए। मंथली करंट अफेयर हम आपको तीन पीडीएफ देते हैं। मंथली करंट अफेयर में तीन पीडीएफ देते हैं। पहली होती है प्री स्पेशल। प्री स्पेशल नाम ही इस वजह से इसका रख दिया गया जिससे क्लैरिटी रहे। जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि सर PRELIMS के लिए कौन सा पढ़ना है, जैसे PRELIMS नज़दीक आ चुका है 2024 वाला, अब तुरंत ही लोग पूछने लगे हैं कि सर PRELIMS का कौन सा पढ़ना होता है। तो PRELIMS का प्री स्पेशल यहाँ पे स्टडी करना होता है, ये हम पहले ही बता देते हैं, लेकिन लोग इग्नोर करते हैं बातों को, फिर पूछते हैं। तो PRELIMS स्पेशल का मतलब ये है कि PRELIMS के लिए है, ये MAINS में आपको सपोर्ट नहीं करेगा करंट अफेयर, ठीक है। और जो डेली करंट अफेयर दिया जाता है उसका मंथली कंपाइलेशन हम लोग देते हैं। जैसे जो स्टडी मटेरियल वाला ग्रुप है उसमें शायद डेली करंट अफेयर नहीं आती, जो फुल paid group है हमारा या जो पैंसठ सौ वाला ग्रुप है उसमें आती है। तो डेली करंट अफेयर सभी ग्रुप में नहीं आती। मान लीजिए आप ओनली स्टडी मटेरियल वाले ग्रुप में तो उसमें डेली करंट अफेयर नहीं आता। डेली करंट अफेयर सिर्फ फुल paid group वालों के में आता है। हालांकि ऐसा नहीं कि जो केवल स्टडी मटेरियल में है उनके साथ कोई नाइंसाफी होगी, डेली नहीं मिलेगा, लेकिन डेली का मंथली कंपाइल करके दिया जाता है, वो मेन स्पेशल होता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ। तो डेली करंट अफेयर आपको pre और MAINS की बेसिक अंडरस्टैंडिंग और बेसिकली MAINS की अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए होता है, सिलेबस की अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए होता है, ठीक है। मंथली करंट अफेयर के अलावा हम यहाँ पर 400 या 500 टॉप एमसीक्यू देते हैं, ये प्रैक्टिस के लिए होता है। और किसकी प्रैक्टिस के लिए होता है? PRELIMS की प्रैक्टिस के लिए होता है। तो ये तीन पीडीएफ हो गए। और यकीन मानिए अगर आप इन तीन पीडीएफ से सामंजस्य बैठा लेते हैं तो pre का, MAINS का, एवं इंटरव्यू तक का कोई भी करंट अफेयर आपसे छूटता नहीं है। अगर आप रेगुलर फॉलोअर हैं तो करंट अफेयर आपका पूरे प्रोसेस में कवर हो जाता है, PRELIMS प्रोसेस के लिए, MAINS प्रोसीजर के लिए पूरा यहाँ पे कवर हो जाता है। इतना इंटेंसिव यहाँ पर दिया जाता है। हालांकि आप फॉलो करें, सारी पीडीएफ फॉलो करेंगे तो करंट अफेयर में आप यकीन मानिए कहीं से भी आप पढ़ रहे हो, कोई क्विज प्रैक्टिस कर रहे हो, किसी वेबसाइट में कोई क्विज आ रही हो, कोई सरकारी क्विज कर रहे हो, आप देखेंगे आप मैक्सिमम क्वेश्चन सही करने लगेंगे अगर तीन चार मंथ इसको फॉलो करेंगे तो। तो ये हो गया। तो इस तरीके से करंट अफेयर आपको दिया जाता है। प्री स्पेशल की पीडीएफ और डेली के मंथली मंथ एंड पर कंपाइल करके दिया जाता है। यूपी करंट अफेयर भी हम लोग अब देने लगे मंथली। यूपी करंट अफेयर थोड़ा सा लेट मिलती है आपको क्योंकि न्यूज़ कंपाइल करने में इसमें समय लगता है। नौ या दस तारीख तक आपको मिल जाती है, मैक्स टू मैक्स बारह तारीख को आपको मिल जाया करती है UP current affair. UP special regularity regularity आपको इस पर दिखानी होगी पढ़ने के लिए, क्योंकि यूपी स्पेशल का वेटेज भले ही PRELIMS में ज़्यादा नहीं है, अभी किस सब्जेक्ट का कितना वेटेज होता है वो सब भी डिस्कस करेंगे तो और आपको अच्छे से समझ में आएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि PRELIMS में यूपी स्पेशल करंट अफेयर का बहुत वेटेज आप आजकल नहीं रहता है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम तीन क्वेश्चन आ सकते हैं, इसमें चार क्वेश्चन भी आ सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं आ रहे हैं आजकल।
लेकिन फिर भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जैसे सिलेबस बदला है जी एस फाइव और सिक्स प्योरली यूपी स्पेशल जुड़ गया है तो इस वजह से यूपी करंट अफेयर का भी वेटेज यहाँ पर रहता है और जो मेंस में भी आपको कई बार हेल्प करता है फैक्ट्स के लिए। जैसे उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य में क्या प्रगति कर रहा है, ये आपको मंथली करंट अफेयर से पता लगता रहेगा, नए जो मेडिकल कॉलेजेस खुल रहे हैं या फिर नई कोई स्कीम लाई जा रही है कम्युनिकेबल डिसीजेस से निपटने के लिए, जैसे दस्तक अभियान वगैरह है तो इसका आपको भान होता रहता है। आपको मतलब रेगुलर बेसिस पर यूपी से अपडेट रहना चाहिए, क्योंकि जी एस फाइव और सिक्स आपको यूपी स्पेशल देना है और एकदम से सारे पेपर्स की तैयारी नहीं होती है, एक एक दो महीने मेंस की तैयारी नहीं होती है, तभी यहाँ पर फाउंडेशन बैच शुरू किया जाता है, जिससे पहले से आप डीप अंडरस्टैंडिंग और बारीक जानकारियों को कवर करते हुए स्लोली स्लोली आगे बढ़ते रहें। यूपी स्पेशल भी आपको रेगुलरली रेगुलरली पढ़ते रहना चाहिए और प्री और मेंस दोनों के लिए ज़रूरी होता है। यूपी स्पेशल PRELIMS में क्वेश्चन सही करने के लिए तो ज़रूरी होता ही, लेकिन मेंस के लिए भी ये ज़रूरी होता है। डाउट क्लियरेंस यहाँ पर डेली बेसिस पर हुआ करेगा। जैसे आपने ज्वाइन किया होगा तो डाउट क्लियरेंस आपका शुरू है, कोई भी आप डाउट पूछेंगे वहाँ पर रिप्लाई किया जाएगा दिन के समय में तुरंत। मंथली एक बार UP PCS specific live discussion भी होता है, इसमें आप अपना strategy डिस्कस कर सकते हैं, कोई भी आपका डाउट है strategy में नहीं follow कर पा रहे हैं, क्या हर्डल्स फेस कर रहे हैं, बुक्स पढ़ने में कुछ चीज़ें समझ पा रहे हैं, तो वहाँ पर लाइव एडमिन से डिस्कस कर सकते हैं। ज़्यादातर मैं ही लाइव सेशन पे होता हूँ, तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं जो भी आपकी समस्याएँ हैं। लाइव में पार्टिसिपेशन कोई ऐसा मैंडेटरी नहीं होता है कि आपको मैंडेटरीली पार्ट पार्टिसिपेट करना है, कोई अगर इसको ज्वाइन नहीं करेगा तो आपका कोई नुकसान हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। डाउट तो आप रेगुलर पूछ सकते हैं, कोई भी आपका फैक्चुअल डाउट है, कंसेप्चुअल डाउट पूछ सकते हैं, तैयारी और strategy से एसोसिएटेड डाउट यहाँ पर आप पूछ सकते हैं लाइव। तो लाइव जिसको ज्वाइन करना होता है वो कर लेते हैं यहाँ पर और डाउट अपना पूछ लेते हैं। कई लोग नहीं भी ज्वाइन करते हैं तो अपना डाउट क्लियरेंस में डाउट पूछते रह सकते हैं। अभी तक सिर्फ हम जीएस का कराते थे, लेकिन सीसैट का भी अब हम, हम यहाँ पर स्टडी मटेरियल आपको फुल paid group वाले में देने लगे हैं और सीसैट का टेस्ट वगैरह भी आपको रेगुलर बेसिस पर मिलता रहेगा, जिससे आप सीसैट से भी अपडेटेड रहें। बहुत कुछ ऐसे लोग होते हैं जो जीएस में कई बार अच्छा कर जाते हैं, लेकिन सीसैट में अपना मार्क मिस कर देते हैं, जो 33% वाला होता है और जो है कट ऑफ नहीं क्लियर कर पाते हैं। तो उससे आप बचें, आप सीसैट को भी बिल्कुल ही ऐसा ना हो इग्नोर कर दें। आप सीसैट में इंश्योर करें कि आप क्वालिफाइंग मार्क्स जो आयोग ने डिसाइड किए हैं 33% वो आप जरूर लाएँ। और हम आयोग और उसके सिलेबस के फॉलो फॉलोअर हैं, सर बार बार बोलते रहते हैं, और ये सिर्फ बोलने वाली बात नहीं है, इसको बाकायदा जो है रिलीजियसली इम्प्लीमेंट भी किया जाता है। जो हमारी पॉलिसी है आयोग और सिलेबस को follow करने वाली, इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है। सिलेबस के हिसाब से जो नए नए चीज़ें पूछी जा रही हैं, सिलेबस तो नहीं बदलता, UPPSC हर साल वही सिलेबस आ जाता है प्रिंट होकर के PRELIMS वाला, लेकिन क्वेश्चंस नए नए बन रहे हैं, नई जगह से पूछे जा रहे हैं, नए एरियाज एक्सप्लोर किए जा रहे हैं। तो उनके लिए रेगुलर बेसिस पर आयोग के जितने भी पेपर्स हो रहे हैं, भले ही UPPSC syllabus से संबद्ध नहीं है, कोई टेक्निकल पोस्ट के, लेकिन अगर उसमें जीएस पूछी जा रही है तो हमारी टीम एक एक पेपर को देखती है, एक एक क्वेश्चन को देखा जाता है, उस पर डिस्कशन होता है। हमारा जो है कह सकते हैं पूरी एक तरीके से थिंक टैंक है कंटेंट की, वो उसमें देखती है किस तरीके से क्या क्या चीज़ें आयोग एक्सप्लोर कर रहा है और कैसे उसको स्टडी मटेरियल में अपडेट किया जा सकता है। जैसे उदाहरण देता हूँ मैं, आरओ का भी पेपर हुआ था जो कैंसिल हो चुका है, उसमें पेपर आया, पेपर में सवाल आया था साइमन कमीशन संबंधित, ठीक है। साइमन कमीशन ने भारत की यात्रा दो बार की है, किसी भी बुक में ये चीज़ स्पेसिफिकली एक्सप्लिसिटली मेंशन्ड ही नहीं है। उसमें साइमन कमीशन जब भारत आया था बस उसी के बारे में दिया, उसी की क्रोनोलॉजी दे दी है। साइमन कमीशन ने भारत को दो बार विजिट किया था। हमारे कंटेंट में बाकायदा डेट्स यहाँ पे लिखी हैं कब कब साइमन कमीशन ने विजिट किया और भारत में किन किन जगहों की यात्रा की वो तक लिखा हुआ है और उससे सवाल आया था, जबकि किसी बुक में स्टैंडर्ड बुक में नहीं दिया हुआ है। तो कहने का ये मतलब है कि ये सब जो है हम ऑलरेडी इंप्लीमेंट करते हैं कि जो चीज़ बुक्स भी छोड़ दे रहे हैं फैक्ट और जो ज़रूरी हो सकता है एग्जाम के लिए उसको हम लोग कवर करते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से हम लोग कहते हैं किसी बुक या पब्लिशर को हम फॉलो नहीं करते हैं क्योंकि उनसे भी पहले हमारा फैक्ट अपडेट होता है जो एग्जाम में पूछा जाने वाला होता है। थोड़े से टेलीग्राम के बेसिक्स आपको समझ लेने चाहिए। टेलीग्राम ऐप आपको काफ़ी चलाना पड़ेगा, हम तैयारी के दौरान वहीं से पीडीएफ वगैरह एक्सप्लोर करना है। तो जैसे हम अपनी स्टडी टेबल को ऑर्गेनाइज रखते हैं, कहाँ पे बुक्स रखी हैं, कहाँ पे नोट्स रखे हैं, कहाँ पे रफ कॉपी, पेन पेंसिल कहाँ पे रखा है, तो अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज करते हैं, अच्छे सीरियस स्टूडेंट ऑर्गेनाइज करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो आपको करना चाहिए। तो उसी तरीके से टेलीग्राम आपका जैसे स्टडी टेबल है तो इसको ऑर्गेनाइज करके रखिए। इसमें अगर कैश मेमोरी बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाए तो उसको क्लीन कर लीजिए। कैश मेमोरी क्लीन करने से कुछ लोग सोचते हैं ग्रुप एग्जिट हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं होता है। कैश मेमोरी अगर आप क्लीन करते हैं तो ऐसा होता है कि जितना भी स्टोरेज होती है वो वहाँ से चली जाती है, क्लाउड में सारी चीज़ें रहती हैं। जैसे मान लीजिए आपने हिस्ट्री की फाइल डाउनलोड कर रखी थी, कैश क्लीन करेंगे तो आपको दोबारा डाउनलोड करने के लिए कहेगा, और इतना डेटा आजकल सभी के पास होता है। तो इससे ये होता है रेगुलर बेसिस पर कैश मेमोरी क्लीन करने से ये होता है कि ऐप जो है मिसबिहेव नहीं करता है, बंद नहीं होता है, आपको बार बार एग्जिट नहीं कर देता है इस तरीके से। तो इस तरीके की समस्याओं से बचिए और टेलीग्राम को अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल भी कर सकते हैं अगर बहुत ही ज़्यादा दिक्कत कर रहा है, क्योंकि कई बार ऐप भी प्रॉब्लम करता है, महंगे से महंगे मोबाइल और डिवाइस में कई बार टेलीग्राम दिक्कत करने लगता है, तो प्रॉब्लम इसमें सॉल्व हो जाती है। अगर फिर भी नहीं होती तो आप जो है बात कर सकते हैं इस नंबर पर, इसमें आपको रेमेडी बता दी जाती है। अब बता तो रहा हूँ मैं कि पूरा स्टडी मटेरियल का सपोर्ट किया जाएगा, सिलेबस से संबंधित जो चीज़ें पूछी जा सकती है उसका भी सपोर्ट करते हैं, और कई बार आपकी बेसिक समस्या भी होती है उनको भी हम लोग सॉल्व करने का पूरा प्रयास करते हैं बिना किसी झुंझलाहट के। अच्छा, ये जो चीज़ लिखी है ये हम बार बार इसीलिए लिख देते हैं क्योंकि कई लोग मानते नहीं हैं बार बार इस इसको करने से। आर एन डी सिर्फ studyforcivilservices की टीम को करने दीजिए, आपने वन टाइम पेमेंट कर दिया तो आप यहाँ से सिर्फ लाभ लीजिए। कई लोग आर एन डी करने लगते हैं, research and development. Research development का मतलब ये है कि वो एक्सप्लोर करने लगते हैं वो चीज़ें जो उनको एक्सप्लोर करना नहीं ज़रूरी है। जैसे कुछ लोग जो है फर्जी डाउट क्रिएट कर देते हैं। मान लीजिए गूगल पे आप कोई चीज़ लिखते हैं, ठीक है, और जो सर्च में फर्स्ट रिजल्ट आ जाता है, सेकंड रिजल्ट, उसको दिखाकर कहने लगते हैं कि आपके स्टडी मटेरियल में ये चीज़ जो है रॉन्ग दी हुई है, देखिए गूगल ये बता रहा है। तो ये सेंटेंस ही अपने आप में बहुत फ्लॉड है कि गूगल ये बता रहा है। गूगल कुछ नहीं बताता है, गूगल एक सर्च इंजन है, ठीक है। जैसे लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में आप ही नहीं कह सकते कि मैंने जो है ये देखा था, ये फैक्ट लाइब्रेरी बता रही है। लाइब्रेरी नहीं बताती कोई फैक्ट, लाइब्रेरी में रखी हुई कोई बुक बताती है या फिर बुक में कोई पेज नंबर दिया रहता है वो बताता है, वो रेफरेंस मटेरियल होता है।
तो जब आप वेब सर्च करते हैं, जैसे क्रोम से या फिर किसी ब्राउज़र से सर्च करते हैं, तो उसमें अनगिनत रिसोर्सेज आपको देता है। तो उस रिसोर्स में कौन सा रिसोर्स ऑथेंटिक है या कौन सा रिसोर्स नॉन ऑथेंटिक है, इसका काम आप studyforcivilservices पर ही छोड़ दीजिए, इसको तय करने का काम कि ऑथेंटिक कौन सा रिसोर्स है और नॉन ऑथेंटिक कौन सा है, कौन सा आपको सही मानना है, कौन सा गलत मानना है, ठीक है। तो इसको लेकर आप कई बार खुद ही कंफ्यूज रहते हैं और कई बार हमारी टीम को भी कर देते हैं बार बार कि सर ये देखिए गूगल पे आया, गूगल पे आया, तो वो चीज़ सही नहीं होती है। गूगल में कौन सा वेबसाइट है, कौन सा रिसोर्स है, कौन सा ऑफिशियल है, कौन सा नॉन ऑफिशियल है, कौन सा सही मानता है कमीशन, कौन सा नहीं सही मानता है, ये हम काम कर रहे हैं लगातार आठ नौ सालों से। और आठ नौ साल अगर आप भी तैयारी करेंगे तो हो सकता है कि हमारी टीम जितनी नॉलेज आप भी गेन कर लें, लेकिन ये तो आपका उद्देश्य है नहीं। आप किस लिए जुड़े हैं? आप जुड़े हैं UPPSC PRELIMS 2025 की परीक्षा क्लियर करने के लिए। तो इसीलिए मैं फिर से कह रहा हूँ कि गूगल सर्च आप, आप लोग या तो ठीक से करना समझ लीजिए अच्छे से, जो आपको काम नहीं देगा डायरेक्टली कहीं एग्जाम में। आप स्टडी मटेरियल पढ़ते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए, ये भी आपके लिए सफिशियंट है। अगर गूगल करते हैं तो ठीक से करें और तभी उसका कोई यहाँ पे डिस्कशन करिए, अदरवाइज जो हमारे स्टडी मटेरियल में है उसको सही मानिए। ऐसा नहीं है कि कभी कोई टाइपो नहीं हो सकती है, कोई एरर नहीं हो सकती है। 99.99% की गारंटी हर कोई लेता है, उतनी गारंटी हम लोग भी ले सकते हैं। अगर कोई टाइपिंग एरर है, कोई जो है मिसबिहेवियर हुआ है किसी डिवाइस से, टाइपिस्ट से, तो उसको हम लोग सही कर लेते हैं और आपके एग्जाम से पहले ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आपको दे देते हैं। तो आपका कोई भी डाउट है तुरंत आप डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में पूछिए, पेड डिस्कशन ग्रुप जो आपको दिया गया उसमें डिस्कस करिए, उससे कोई अगर नहीं समाधान मिलता तो आप यहाँ भेज सकते हैं। लेकिन आप ये सब नहीं करिए कि गूगल ये कह रहा है तो आपने क्यों गलत दिया, ये सब कोई अच्छा तरीका नहीं डाउट पूछने का। आप डाउट पूछ सकते हैं कि सर मुझे ये फैक्ट डाउटफुल लग रहा है, मैंने कई जगह से देखा है, इसमें डाउट आ रहा है, क्या आप इसे बता सकते हैं? मैं और या फिर हमारी टीम में से कोई आपको ऑथेंटिक सोर्सेज के हिसाब से बताएंगे क्या सही है और क्या आपको एग्जाम के लिए सही मानना चाहिए। एक उदाहरण मैं आपको दे दे रहा हूँ किस तरीके से किसी पॉपुलर प्लेटफॉर्म पर दी गई जानकारी भी गलत हो सकती है। गूगल सर्च रिजल्ट में किसी वेबसाइट में गलत डेटा भी कई बार आ जाता है, तो इसको यहाँ पर समझिए। हमने यहाँ पर इनको सोल्यूशन दिया, आपको बाकायदा वीडियो बना करके दिया था 2024 वाले ग्रुप में, वही वीडियो मैं आपके स्ट्रेटजी में जोड़ भी दे रहा हूँ, जिससे आप अच्छे से समझ जाएंगे कि टाइगर रिजर्व नोटिफाई कैसे होता है, क्या प्रोसेस होती है टाइगर रिजर्व को नोटिफाई होने की, how tiger reserve is notified और भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व एक्चुअली कौन सा है और एग्जाम में किसको आपको सही मानना चाहिए। ये वीडियो आप लोग सुन लीजिए एक बार, इससे आपको पता चल जाएगा कि डाउट क्लियरेंस हमारे ग्रुप में कैसे होता है। भारत का तिरपनवा, चौवनवा और पचपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है, इसको लेकर कंफ्यूजन है। तिरपनवे को लेकर तो नहीं है, चौवनवे पचपनवे को लेकर बहुत कंफ्यूजन है। दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो अभी नोटिफाई हुआ है मध्य प्रदेश का, और राजस्थान का धौलपुर करौली, इसमें चौवनवा कौन है, पचपनवा कौन है, बहुत कंफ्यूजन है इसमें। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि भारत का अंतिम टाइगर रिजर्व जो फाइनली नोटिफाई हो चुका है वो है दुर्गावती टाइगर रिजर्व, वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व पूरा नाम है इसका, ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। ये भारत का चौवनवा पूर्णतः नोटिफाइड टाइगर रिजर्व है। पचपनवा अभी बना नहीं है भारत का, क्योंकि टाइगर रिजर्व नोटिफाई होने के कुछ स्टेप्स होते हैं, उसके सारे स्टेप धौलपुर करौली के अभी पूरे नहीं हुए हैं, ध्यान रखिएगा। एनटीसीए अपनी वेबसाइट पर लिखता है कि टाइगर रिजर्व नोटिफाई होने की प्रक्रिया क्या है, प्रोसेस क्या है। सबसे पहले क्या होता है, प्रपोजल जो है ये स्टेट लाता है, प्रपोजल स्टेट ऑब्टेन करता है, इन प्रिंसिपल अप्रूवल जो है कम्युनिकेट किया जाता है एनटीसीए की तरफ से, पूरे प्रपोजल को अच्छे से स्क्रूटनाइज करके। सेक्शन थर्टी एट फाइव जो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का, उसके तहत एनटीसीए रिकमेंड करता है प्रपोजल को स्टेट को पूरी तरीके से देखने के बाद, और फिर फाइनल जो स्टेप होता है स्टेट गवर्नमेंट नोटिफाई करती है अपने टाइगर रिजर्व को एरिया सहित, सब कुछ बताया जाता है किस एरिया से किस एरिया तक है, बाकायदा इसमें कोऑर्डिनेट्स तक दिए जाते हैं, ठीक है। तो दुर्गावती टाइगर रिजर्व ये सारा सारी प्रक्रिया फॉलो कर चुका है चार स्टेप की, जबकि जो धौलपुर करौली वाला टाइगर रिजर्व है उसमें ये वाला स्टेप बाकी है अभी, ठीक है। धौलपुर करौली में ये लास्ट स्टेप बाकी है, तो इस वजह से हम ये नहीं कह सकते कि Dholpur Karauli last tiger reserve है जो नोटिफाई हो चुका है। प्रपोजल हो चुका है, प्रपोजल को अप्रूव भी कर चुका है एनटीसीए, ये भी हो चुका है। आखिरी स्टेप अभी बाकी है धौलपुर करौली को नोटिफाई होने में। तो हम ये कह सकते हैं कि भारत का पचपनवा टाइगर रिजर्व बनेगा धौलपुर करौली जब नोटिफाई हो जाएगा फाइनली स्टेट के द्वारा, ठीक है। बाकी प्रूफ की अगर हम बात कर लें, ऑथेंटिक इसलिए मान रहे हैं क्योंकि स्वयं जो हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं इन्होंने ट्वीट किया था 31 अक्टूबर 2022 को कि रानीपुर जो है ये तिरपनवा टाइगर रिजर्व है, इसमें तो खैर क्लैरिटी है। और ये भी उसमें कहा था 22 सितंबर को 2023 में इन्होंने ट्वीट किया था कि हमारा टाइगर रिजर्व जो टोटल नंबर चौवनवा हो चुका है, और चौवनवा कौन सा बना है, वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, इसको फाइनली नोटिफाई किया जा चुका है। जब कोई टाइगर रिजर्व फाइनली नोटिफाई होता है तो स्टेट की तरफ से गजट नोटिफिकेशन छपता है और उसमें बाकायदा पूरे टाइगर रिजर्व की डिटेल दी जाती है, कोऑर्डिनेट्स और उसके पूरे एरिया की डिटेलिंग सहित। तो ये वीरांगना दुर्गावती की छप चुकी है, धौलपुर करौली की बाकी है, तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व हमारा जो है ये चौवनवा टाइगर रिजर्व है, ठीक है। पचपनवा कौन सा बनेगा, धौलपुर करौली बनेगा। तिरपनवा कौन सा है, रानीपुर टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश का। आई होप आपको ये कंफ्यूजन आपकी नहीं रहेगी। अब यहाँ पर बार बार जो प्रश्न पूछा जाता है कि क्या सर मैं डेली करंट अफेयर कंप्लीट कर सकता हूँ या सकती हूँ, मंथली छोड़ सकता हूँ या सकती हूँ, क्या मैं मंथली करंट अफेयर वाला छोड़ सकता हूँ या सकती हूँ, या फिर कि सिर्फ जो है डेली वाला कंप्लीट कर लूँ। तो इस तरीके की समस्या कई बार होती है हमारे ग्रुप मेंबर्स को, तो मैं यहीं पर स्ट्रैटेजी में ही इसका निराकरण कर दे रहा हूँ। एस का जो डेली करंट अफेयर होता है ये डिस्क्रिप्टिव बेस्ड होता है। आप पीडीएफ खोल कर देख लीजिए, कोई भी कंटेक्स्ट आया, कोई न्यूज़ आई तो उसका डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दिया जाता है, क्या न्यूज़ है, क्या तथ्य हैं उससे संबंधित, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड अगर कोई है तो आगे क्या हो सकता है, सारी चीज़ों का एनालिसिस उसमें दिया रहता है। एनालिसिस, फैक्ट, कंटेक्स्ट सब कुछ दिया रहता है और किस तरीके से सिलेबस से लिंक्ड है उसमें भी लिखा रहता है। ऊपर हेडिंग में होता है कि जी एस थ्री के सिलेबस संबंधित है, जी एस फोर संबंधित है, या फिर जी एस टू से है, जी एस वन से है, सब कुछ उसमें दिया रहता है।
अब MAINS का रेलिवेंस यहाँ पर ज़्यादा रहता है डेली करंट अफेयर में, मतलब जो भी आप पीडीएफ पढ़ेंगे उसमें से आपका जो लाभ होगा वो किस स्टेज पर मिलेगा, MAINS में। MAINS में ज़्यादा लाभ मिलता है आपको डेली करंट अफेयर का, PRELIMS के लिए रेलिवेंस इसकी कम रहती है। वहीं अगर हम तुलना करें रेलिवेंस डेली करंट अफेयर के कंपैरिजन में मंथली करंट अफेयर की, PRELIMS के लिए वेरी हाई रहती है और MAINS में इसकी ज़्यादा कोई रेलिवेंस रहती नहीं है। और जो मंथली करंट अफेयर होता है बहुत ही टू द पॉइंट आपने देखा होगा दिया रहता है, जितना एग्जाम में पूछी जा सकती है PRELIMS वाले में आपके ऑब्जेक्टिव पेपर के लिहाज से उसको बनाया जाता है। बेसिकली ऑब्जेक्टिव एग्जाम में जिस तरीके के तथ्य पूछे जा सकते हैं, जिस तरीके के फैक्ट या इन्फॉर्मेशन पूछी जा सकती है, उसी हिसाब से उसको डिज़ाइन किया जाता है, उसी हिसाब से लिखा जाता है। कई बार आप देखेंगे कि monthly current affair pre special बहुत ही लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस का studyforcivilservices का होता है और उसमें कई बार आपको नोट मेकिंग की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है क्योंकि वो अपने आप में बहुत शॉर्ट होता है। जो मंथली करंट अफेयर होता है या फिर जो यूपी करंट अफेयर होता है बहुत शॉर्ट में हम लोग देते हैं। इन्फॉर्मेशन डेंस होता है, मान लीजिए कोई स्कीम आई है तो जितने इन्फॉर्मेशन उसकी ज़रूरी है वो सब हम देते हैं उसमें, लेकिन जितना गैर ज़रूरी चीज़ें होती हैं उसको हम लोग नहीं देते हैं। ठीक है, जैसे स्कीम के डिसेंट डिसएडवांटेजेस वगैरह हम नहीं देते हैं आपके PRELIMS वाले में, क्योंकि PRELIMS में वो उस चीज़ की डिमांड नहीं है। और जबकि MAINS वाले में सब कुछ देते हैं, जो डेली करंट अफेयर होता है उसमें सब कुछ दिया रहता है कि जो स्कीम आई है उसकी क्या ड्रॉबैक्स हो सकते हैं, आगे के इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं, सब कुछ की एनालिसिस जो है वो डेली करंट अफेयर में होती है। जबकि PRELIMS वाले में क्या रहता है कि फोकस यहाँ पे किया जाता है कि आप लेस नंबर ऑफ पेजेस पढ़ करके मोर नंबर ऑफ क्वेश्चंस अपने ऑब्जेक्टिव PRELIMS एग्जाम में जीएस पेपर वन में कर सकें। तो ये डिफरेंस होता है डेली करंट अफेयर में, मंथली करंट अफेयर में। अब आपको यहाँ पर भान हो गया होगा कि डेली करंट अफेयर क्यों पढ़ना चाहिए और मंथली करंट अफेयर क्यों पढ़ना चाहिए, यूपी करंट अफेयर क्यों पढ़ना चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं कि कई लोग पूछते हैं कि मंथली करंट अफेयर तो आप लोग कहते हैं कि अच्छे से इसको याद कर लीजिए, बार बार रिवाइज करिए, क्या डेली करंट अफेयर को भी बार बार रिवाइज करने की ज़रूरत है? तो इसका उत्तर है नहीं। इन्फॉर्मेशन डेंस होता है लेकिन ज़्यादातर अंडरस्टैंडिंग आपकी बनाने के लिए होता है। इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन रिमेंबर करने की ज़रूरत नहीं होती है। मान लीजिए कोई स्कीम आई है, उसका 360 डिग्री एनालिसिस तो डेली वाले मिल गया आपको, लेकिन जो स्कीम के फैक्ट जो आपको परीक्षा तक याद रखने हैं वो आपको इसमें मिल जाएगा मंथली वाले में भी। तो आप क्या कर सकते हैं कि इसको, इससे आप अपनी समझ बनाइए और याद करने के लिए सिर्फ मंथली करंट अफेयर का इस्तेमाल करिए। इस तरीके से daily current affair, monthly current affair आपस में अलग हैं या फिर आपस में एक जैसे हैं, ये सब हमने यहाँ पर आपको डिस्क्राइब कर दिया है। और अब आपको पता चल गया होगा कि डेली का भी अपना अपना महत्व है और मंथली करंट अफेयर का भी अपना महत्व है, दोनों आपको फॉलो करने चाहिए at least first stage of preparation में। एक चीज़ का भान आपको होना चाहिए हमेशा ही कि PRELIMS पेपर पूरा अटेम्प्ट नहीं करना है, ना ही पूरा अटेम्प्ट करना एग्जाम की डिमांड है, ना ही पूरा अटेम्प्ट आप कर सकते हैं चाह कर भी। आप कितने भी बड़े स्कॉलर बन जाएं या फिर कितना भी हमारा कंटेंट पढ़ लें या किसी भी इंस्टीट्यूट या फिर दुनिया की सारी किताबें भी अगर कैप्चर कर लें तब भी आप 150 क्वेश्चंस नहीं निकाल पाएंगे। अच्छा, यहाँ पे कैच है, इसलिए भी नहीं निकाल पाएंगे कि क्योंकि दो तीन क्वेश्चन तो हर बार डिस्प्यूटेड निकल आते हैं या फिर कई बार उसके आंसर गलत होते हैं आयोग के द्वारा, या फिर दो आंसर सही मान लिए जाते हैं, या फिर क्वेश्चन पूर्णतः डिलीट हो जाता है। पास्ट में भी क्वेश्चन डिलीट हुए हैं, मॉडिफाइड की में आपने देखा होगा। तो जब एक 150 पूरे क्वेश्चन सही छपे ही नहीं है पेपर में तो आप कैसे कर सकते हैं? आपको सिर्फ कट ऑफ निकालना है। कट ऑफ कितना जाता है, कितना टारगेट करना चाहिए, वीडियो के आगे के हिस्से में हम लोग कवर कर रहे हैं। लेकिन ये समझिए कि कभी भी आप 100% सिलेबस कवर नहीं कर पाएंगे। जीएस में कोई 100% कुछ होता ही नहीं है। मैथ्स में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में आप लाए होंगे अपने स्कूल कॉलेज टाइम में 100%, लेकिन जीएस में 100% कुछ होता नहीं है। 100% नहीं किया जा सकता पेपर। 150 क्वेश्चंस कोई भी नहीं सही कर सकता है, कोई भी नहीं कर सकता है, ये आपको पता होना चाहिए। और 150 क्वेश्चंस करना एग्जाम की डिमांड भी नहीं है। 150 आप कवर कर लेंगे, उससे कोई लाभ आपको ना आगे के स्टेजेस में मिलेगा ना इंटरव्यू में, कहीं कोई लाभ नहीं मिलने वाला। आप सिर्फ क्वालिफाइड लिखे जाएंगे और मेन्स का फॉर्म भरेंगे, मेन्स से ही जो है फाइनल मेरिट बनती है। अभी सब पे, पेपर का पैटर्न वगैरह अभी आगे डिस्कस करेंगे। Paid group सिर्फ ज्वाइन करना काफ़ी रही है, बहुत सारी मेहनत इसके आगे जाएगी। Paid group join करना तो एक प्रोसेस का पार्ट है। Paid group के बाद आपको पढ़ना है, सारे अपडेट देखने हैं, पीवाईक्यू पढ़ना है, जो कंटेंट आगे दिया जाएगा वो पढ़ना है। लेटर स्टेजेस में MAINS का आपको स्टडी करना है, फिर लिस्टिंग कंपाइलेशन कवर करना है, PRELIMS से जस्ट पहले पेड क्विज के सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, टेस्ट सीरीज लगानी है। तभी यहाँ पर आपको कहा गया था ग्रुप अनाउंसमेंट के समय ही कि अगर आप डेली पाँच छः घंटे यहाँ पे निकालते हैं तो भी जो तो ही जो है studyforcivilservices के साथ आप अपना सक्सेस हासिल कर सकते हैं। पाँच छः आवर्स शुरू में आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। और फर्स्ट सेकंड स्टेजेस में जब PRELIMS एग्जाम एकदम नज़दीक होगा तो आपको आठ नौ घंटे की स्टडी करनी पड़ती है, और जब मेन, MAINS एग्जाम एकदम नज़दीक होता है तो आपको आठ नौ दस घंटे की स्टडीज़ यहाँ पर करनी पड़ती है। प्रैक्टिस रिसोर्सेज सिर्फ studyforcivilservices के रहेंगे। एस सी एस का पेड क्विज जो चालू होगा 2024 के PRELIMS होने के बाद जुलाई में चालू हो जाएगा, जुलाई एंड तक। एस सी एस का पी वाई क्यू कंपाइलेशन आपको करना है, एस सी एस की टेस्ट सीरीज पढ़नी है और एस सी एस का एम सी क्यू बैंक ये आपको लास्ट प्रायोरिटी पर रखना है। अगर समय बचता है तो एस सी एस का एम सी क्यू बैंक आप कर सकते हैं, अदरवाइज आपको इतना ही सफिशियंट होता है कई बार। फर्स्ट प्रायोरिटी ये है, सेकंड प्रायोरिटी पीवाईक्यू कंपाइलेशन है, थर्ड प्रायोरिटी यहाँ पर आपकी टेस्ट सीरीज है। तो ये तीनों तो करना ही है। प्रायोरिटी कोई भी रखें, पहले ये करें, पहले वो करें या पहले वो करें, ये आप डिसाइड कर सकते हैं। लेकिन तीन चीज़ें प्रैक्टिस रिसोर्सेज के रूप में कंपलसरली आपको पढ़नी ही पड़ती हैं। studyforcivilservices का ये कमिटमेंट जो चार्ट होता है हम लोग देते हैं, कंपाइलेशन और लिस्टिंग पीडीएफ, ये आपको सिक्स्थ वर्जन अब मिलेगा 2025 के लिए। ये कब मिलेगा, इसकी डेट्स यहाँ पर प्रस्तावित लिख दी गई है। ये 28 अक्टूबर को इतिहास का मिल जाएगा, ज्योग्राफी का आपको 19 अक्टूबर को मिल जाएगा, पर्यावरण का 28 सितंबर को पहले ही मिल जाएगा, विज्ञान का 15 नवंबर को, पॉलिटी का 22 नवंबर को, इकोनॉमी का 25 नवंबर को कंपाइलेशन लिस्टिंग पीडीएफ आपको मिल जाएगा। ये टोटल PRELIMS ओरिएंटेड होता है। कंपाइलेशन लिस्टिंग से MAINS का कोई लेना देना नहीं है, PRELIMS ओरिएंटेड कंटेंट होता है और PRELIMS के लिए आपको इसको स्टडी करना पड़ता है। लेकिन अभी क्या पढ़ेंगे, आप, आप सोचेंगे अक्टूबर तक कुछ नहीं पढ़ना है, छुट्टी, ऐसा कुछ नहीं है। अभी मैं वो चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो आपको पढ़ना है शुरू में।
एग्जाम पैटर्न या फिर परीक्षा योजना क्या है इसके बारे में देख लेते हैं। हिंदी माध्यम में लिखा हुआ है लेकिन सब कुछ समझ में आ जाएगा, इतना आपको समझना चाहिए। मेंस में हिंदी पेपर भी देना है, हिंदी से अंग्रेजी माध्यम वाले दूरी नहीं बनाइए, अंग्रेजी माध्यम से हिंदी माध्यम वाले दूरी नहीं बनाइए उतना, आ, सब कुछ समन्वय बना करके चलिए। सबसे पहला स्टेज आपका प्रारंभिक परीक्षा यानी कि PRELIMS एग्जाम होता है। इसमें जीएस पेपर वन का पेपर होता है, उसी से आपका मेंस डिसाइड होता है कि आप दे पाएंगे कि नहीं। कहने का मतलब है कि PRELIMS का जो जीएस पेपर वन होता है उसी का कट ऑफ बनता है और उसी से डिसाइड होता है कि आप मेंस लिख पाएंगे या नहीं। वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग दोनों ही पेपर्स में होती है, PRELIMS में जीएस पेपर वन में भी और सी सैट पेपर में भी। सी सैट पेपर क्वालिफाइंग नेचर का होता है, थर्टी थ्री परसेंट इसमें आपको लाने पड़ते हैं और अगर थर्टी थ्री परसेंट आप लाने में फेल हुए तो जीएस का पेपर आपका कितना भी अच्छा गया हो उसमें जो है नहीं माना जाएगा। तो दोनों ही पेपर्स में समन्वय बनाना है, जीएस पेपर वन का कट ऑफ क्लियर करना है और जीएस पेपर टू यानी सी सैट हम लोग जो कह सकते हैं इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स आपको सिक्योर करना ही करना है। Post wise category wise cut off इसमें बनती है। 2023 वाली कट ऑफ आई नहीं है, फाइनल कट ऑफ 2022 वाली आ चुकी है, उसका एनालिसिस अभी दिखाएंगे। जो मेन जो कह सकते हैं खेल होता है जिससे आप S D M D Y S P बनने का सपना पाल रहे हैं वो है मेन। मेन का मतलब मेंस। तो जीएस के छः पेपर इसमें होते हैं, ऑप्शनल अब है नहीं यूपीपीएससी में, ऑप्शनल चॉइस सो सब हट गई है। ये कंपलसरीली पेपर हैं छः, छः कंपलसरी जीएस पेपर, इसमें चार कन्वेंशनल वाले वन टू फोर और फाइव सिक्स जो है यूपी स्पेशल वाले पेपर हो गए हैं। और इसके लिए काफ़ी यहाँ पे प्रयास किया गया था हमारे स्टूडेंट्स प्रेशर ग्रुप्स के द्वारा। फाइनली यूपी स्पेशल जुड़ा, हमने भी इसके लिए काफ़ी सारे प्रयास किए थे एज एज एन इंस्टीट्यूट की लेवल प्लेइंग फील्ड सभी स्टूडेंट को मिलना चाहिए। कई हर बार जब मार्कशीट आती थी कुछ ना कुछ विवाद होता रहता कि फला ऑप्शनल ग्रुप को ज़्यादा लाभ मिला इस बार, फला ऑप्शनल ग्रुप को डिसएडवांटेज मिला मार्किंग में। तो ये चीज़ें अब खत्म हो चुकी हैं। GS paper five, GS paper six और जीएस वन टू फोर ये पेपर्स आपको देने हैं। दो कंपलसरी पेपर और हैं, समान हिंदी का जो पेपर है ये होता है और एक निबंध का पेपर होता है। निबंध उत्तर प्रदेश में आप यूपीपीएससी के द्वारा जो ये मेंस कराया जाता है इसमें हिंदी माध्यम में लिख सकते हैं या इंग्लिश माध्यम में या उर्दू माध्यम में, तीन चॉइसेस यहाँ पर होती हैं, पेपर में ही लिखा रहता है। तो हिंदी, इंग्लिश, उर्दू में निबंध लिखा जा सकता है, लेकिन समान हिंदी का पेपर आपको कंपलसरली देना है। कई लोग जो यूपीएससी से यहाँ माइग्रेट होते हैं बार बार ये सवाल पूछते हैं, मैं बार बार रिप्लाई करता हूँ, एक बार फिर से कर दे रहा हूँ कि यूपीपीएससी मेंस में 150 मार्क्स का हिंदी का पेपर समान हिंदी का आपको कंपलसरली देना होता है और इसके मार्क्स मेरिट में जुड़ते हैं। वन फिफ्टी, सॉरी, पंद्रह सौ नंबर के यहाँ पर लिखित पेपर होते हैं और पंद्रह सौ नंबर में हिंदी का मार्किंग यहाँ पे जोड़ी जाती है। साक्षात्कार यानी पर्सनैलिटी टेस्ट आपका सौ अंकों का होता है और फाइनल जो कट ऑफ बनती है पोस्ट वाइज कैटेगरी वाइज बनती है और इसमें न्यूनतम मार्क्स यानी कि जो मेरिट है वो आपको क्रॉस करना पड़ता है और तभी आपको जो है पोस्ट इसमें मिलती है। तो न्यूनतम मार्क्स आपको इसमें लाना पड़ता है, अधिकतम न्यूनतम का ब्यौरा जो है आयोग देता है फाइनल रिजल्ट में, तो न्यूनतम आपको लाना पड़ता है जो पोस्ट आपको चाहिए।
पेपर का पैटर्न समझ लीजिए, आप समझ लेते हैं सिलेबस। जो प्रीलिम्स का समान अध्ययन का सिलेबस है वो यहाँ पे दिया हुआ है। समान अध्ययन परिशिष्ट पाँच में हर बार दिया रहता है। तो इसमें आपने देखा हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ इतना ही सिलेबस दिया रहता है। कई लोग कंफ्यूज रहते हैं कि बस इतना ही सिलेबस है, बस इतना ही कहने के लिए है। सिलेबस बहुत बड़ा है आयोग का, और कई आयोग ऐसे होते हैं जो डिटेल्ड सिलेबस देते हैं। फॉर इंस्टांस यूकेपीएससी हो गया, सीजीपीएससी हो गया, इवन झारखंड का भी जो है काफ़ी डिटेल्ड सिलेबस लिख करके आता है, उसमें काफ़ी सारा इंसाइट आपको मिलता है। तो इसमें सिलेबस पढ़ करके ही इन आयोगों में आपको अंदाज़ा पड़ जाता है कि क्या क्या आने वाला है, कैसा पेपर बन सकता है। जबकि यूपीपीएससी में उल्टा, यूपीपीएससी में सिलेबस से ज़्यादा कोई आइडिया नहीं मिलता है, आइडिया मिलता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। तो पीवाईक्यू से ज़्यादा आइडिया मिलता है इसमें। जैसे इसमें अगर आप देखें, इसमें करंट इवेंट्स नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के लिखे हुए हैं। On current events of national and international importance candidates will be expected to have knowledge about them. मतलब कैंडिडेट्स को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी का नॉलेज होना चाहिए, लेकिन किस तरीके की समसामयिकी किस हद तक पूछेंगे इसका भान आपको आप पीवाईक्यू देख करके ही होता है। तभी पीवाईक्यू का महत्व होता है सिलेबस को डिसर्न करने के लिए, सिलेबस को समझने के लिए। जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसमें दिया हुआ, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट से लगातार क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं। पॉवर्टी इंक्लूजन से क्वेश्चन आ रहे हैं, पॉवर्टी का बेसिक्स कई बार आता है। जैसे हमने बेसिक बुक भी बताई तो उसमें क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी हमने हमेशा रिकमेंड की है, क्योंकि इससे लाभ मिलता है एक दो क्वेश्चन का, क्योंकि पॉवर्टी का बेसिक इसमें अच्छे से समझाया हुआ है। तो क्लास नाइन्थ की जो एनसीईआरटी बुक है इकोनॉमी की, उसमें आपके ये पॉवर्टी वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। बाकी पॉवर्टी के जो फैक्ट्स हैं, कोई रिपोर्ट आती है, कोई डेटा आता है, तो वो तो हम मंथली करंट अफेयर में कवर कराते ही हैं। पॉवर्टी इंक्लूजन, डेमोग्राफिक्स और social sector initiative. Social sector initiatives में ज़्यादातर क्या पूछा जाता है, गवर्नमेंट स्कीम। गवर्नमेंट स्कीम्स ज़्यादातर पूछी जाती हैं सोशल सेक्टर इनिशिएटिव में। तो इसी वजह से मैंने कहा कि पीवाईक्यू से अंदाज़ा पड़ता है कि सिलेबस हमसे क्या कहना चाह रहा है। कई बार सिलेबस कभी कंफ्यूज भी करता है लोगों को। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक वेल एजुकेटेड पर्सन जिसके पास कोई स्पेशल क्वालिफिकेशन साइंटिफिक डिसिप्लिन का नहीं है, वो भी ऐसे क्वेश्चन का आंसर कर चुकेगा जो आयोग पूछेगा प्रीलिम्स में। ऐसा नहीं है, साइंस का अच्छा खासा आपको कवरेज रखना पड़ता है, इवन सभी सब्जेक्ट का, चाहे पॉलिटी हो चाहे इकोनॉमी हो, एक अच्छा खासा नॉलेज आपको गेन करना पड़ता है प्रीलिम्स के क्वेश्चन सही करने के लिए। तो ये सब जुमलेबाजी में मत पड़िएगा कि जनरल साइंस है तो ऐसे ही कर लेंगे चलते फिरते, ऐसा नहीं होगा, काफ़ी पढ़ना पड़ेगा यहाँ पे। बाकी सी सैट का पेपर है, सी सैट में अभी से मैं नहीं कहूँगा कि ज़्यादा इसमें मेहनत कीजिए, अभी हमारे पास काफ़ी टाइम है पहली बात तो। हालांकि ये सिलेबस देख करके आप अपना माइंड मेकअप करिए सबसे पहले कि 33% लाने के लिए कौन कौन से जो एरियाज हैं उन पर टारगेट करेंगे। जैसे इसमें एलिमेंट्री मैथ्स आती है up to class tenth level, तो जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं या फिर जो एमएससी मैथ्स वगैरह से हैं या फिर आप ऐसे डिसिप्लिन से हैं जहाँ पर मैथ्स पढ़ी पढ़ाई जाती है, तो इसमें आपको ज़्यादा हानि नहीं होती है, ज़्यादा आपको इसमें सोचना समझना नहीं पड़ता है। मैक्सिमम क्वेश्चन आप इससे निकाल लेते हैं रीजनिंग और मैथ्स के। फिर जनरल इंग्लिश है, इंग्लिश मीडियम से अगर आपकी एजुकेशन हुई है तो उस हद तक की इंग्लिश आप ऑलरेडी तैयार कर चुके होते हैं। कुछ ब्रशअप करना पड़ता है आपको टॉपिक्स, जैसे पार्ट ऑफ स्पीच है, एक्टिव पैसिव हो गया, और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट के रूल्स, पंक्चुएशन रूल्स एक बार आपको देखने होते हैं, ईडियम्स कुछ लर्न करने पड़ते हैं, वोकैबुलरी थोड़ा सा लर्न करनी पड़ती है। और ये जो चीज़ें हैं ये की जा सकती हैं। दस पाँच दिवस के टाइम स्पैन में पूरा जनरल इंग्लिश आप सी सैट का तैयार कर सकते हैं। दस पाँच दिवस के टाइम स्पैन में डेली दो घंटे आप सामान्य हिंदी पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। तो मैं कहूँगा कि अभी इतना जल्दी करने की पहली बात तो ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि एग्जाम से पहले एक बार ब्रशअप करना पड़ेगा। लेकिन एक बार ये अच्छे से देख लीजिए, थोड़े से सी सैट के पी वाई क्यू लगा सकते हैं, आप पी वाई क्यू देख सकते हैं शुरुआत में। पहले एक दो मंथ फर्स्ट स्टेज में पी वाई क्यू देखिए कि सी सैट में क्या क्या आता है, उतना भी सफिशिएंट है यहाँ पर। बाकी सी सैट की आगे strategy आपको ग्रुप में मिलती रहेगी। प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशंस में जीएस पेपर वन PRELIMS का कट ऑफ क्या रहा है और क्या टारगेट आपको रखना चाहिए, इसके बारे में बात कर लेते हैं। अभी तो टारगेट वगैरह एग्जाम से पहले भी हम लोग कई बार डिस्कस करेंगे, लेकिन एक ओवरऑल माइंड मेकअप जो आपको लेकर के चलना है इस पर बात कर लेते हैं। कट ऑफ 2018 से हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे क्योंकि पैटर्न इससे पहले बहुत अलग था। GS paper mains, GS paper one, GS paper two objective होते थे, दो ऑप्शनल हुआ करते थे, तो कट ऑफ उससे पहले का डिस्कस करने का कोई लाभ नहीं है यहाँ पर। 2018 से पैटर्न चेंज हुआ है, उसको देख लेते हैं। तो 126 नंबर यहाँ पर कट ऑफ गया था, यानी कि 200 में से 126 नंबर आपके होने चाहिए थे। अच्छा, यूपीपीएससी में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि 150 क्वेश्चंस आते हैं जीएस पेपर वन में, लेकिन मार्क्स होते हैं 200। ये बड़ा ज़रूरी ध्यान रखना। जीएस पेपर वन जो ऑब्जेक्टिव होता है उसमें 200 मार्क्स का पेपर होता है, लेकिन क्वेश्चंस 150 होते हैं। सी सैट पेपर में 100 क्वेश्चंस होते हैं। तो इसमें जीएस पेपर वन में 126 नंबर आपको 200 में से लाने थे, 94.5 क्वेश्चंस आपके सही होने चाहिए थे। पीसीएस के 2019 पेपर में 117 नंबर यहाँ पर कट ऑफ गया था। ये यूआर के लिए मैं कट ऑफ बता रहा हूँ, अदर कैटेगरीज के लिए अभी यहाँ पर नहीं डिस्कस कर रहा हूँ। अदर कैटेगरीज के लिए कम कम रहता है अपनी अपनी कैटेगरीज के हिसाब से। अगर मैं हर कैटेगरी के बताऊँगा तो लंबी लंबी लिस्टें होंगी, फिर आप कंफ्यूज होंगे। टारगेट करते समय जो हाईएस्ट कट ऑफ जाता है यूआर का, उसके बारे में सोच करके आप चलिए। जिस जिस भी कैटेगरी में आप आते हैं उसका कम कम रहता है। तो जीएस पेपर वन में 2019 में 117 यहाँ पे कट ऑफ गया था, 200 मार्क्स में से 87.75 क्वेश्चंस आपको निकालने थे निगेटिव के बाद। पीसीएस 2020 में 110 ही कट ऑफ गया था, पेपर टफ लेवल का आया था। 2021 में 115 कट ऑफ यहाँ पे गया था और 2022 में यहाँ पर कट ऑफ गया था 112। सो इस तरीके से कट ऑफ जाता है। 2023 का आया नहीं, लेकिन इसी के राउंड आप मान सकते हैं। तो ये आपको ओवरऑल रफ टारगेट दे देती है strategy. 100 सही क्वेश्चंस का हमको टारगेट रखना है निगेटिव मार्किंग के बाद। निगेटिव मार्किंग और जो कुछ क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं, 150 क्वेश्चंस जैसे आते हैं, लेकिन कहने को 146 ही मैं हमेशा मानता हूँ, क्योंकि दो क्वेश्चन डिस्प्यूटेड होते हैं, बहुत डिफिकल्ट टाइप के होते हैं, उसका आंसर सिर्फ आयोग बता सकता है। दो क्वेश्चन आप ऐसे लगा लीजिए कि जो आप उत्तर मानेंगे उससे उल्टा ही उत्तर आयोग मानेगा। तो चार क्वेश्चन आप मान के चलिए हर बार डिस्प्यूटेड होते हैं और इस पर ऑब्जेक्शन होता ही होता है। मॉडिफाइड की बहुत सालों बाद आती है, जैसे 2021 तक की आई थिंक मॉडिफाइड की अभी अवेलेबल है 2022 की मॉडिफाइड की नहीं अवेलेबल है हमारे पास 2023 वाले पेपर की नहीं अवेलेबल है 2024 होने जा रहा है जुलाई में। तो आप मान के चलिए कि आपको 100 सही क्वेश्चंस का टारगेट लेकर के चल रहा है और studyforcivilservices के स्टडी मटेरियल से और प्रैक्टिस रिसोर्सेज से किया भी जा सकता है। बार बार प्रूफ हमने अपने फ्री वाले टेलीग्राम में शेयर किए हैं। UPPSC GS पेपर वन में प्रीवियस ईयर में किस सब्जेक्ट या टॉपिक से कितने क्वेश्चंस बनते हैं इसको भी एक बार ब्रीफली देख लेते हैं, समझ लेते हैं। जैसे हिस्ट्री ऑफ इंडिया यानी कि एंशिएंट मिडिवल हिस्ट्री से कुल मिलाकर 15 क्वेश्चन आए थे 2023 में, 2022 में भी 15 क्वेश्चन इसमें आए थे और आठ क्वेश्चन आए थे 2021 वाले पेपर में एंड 16 क्वेश्चन 2020 वाले पेपर में, 2019 वाले में 13 सवाल इसमें आए थे। इंटरनेशनल मूवमेंट या फिर मॉडर्न हिस्ट्री से आए थे 11 प्रश्न, 9 प्रश्न, 11 प्रश्न, 6 और 9। तो इस तरीके से आप मान के चलिए वन सिक्स्थ लगभग वेटेज जो होता है, अट्ठाईस से उनतीस से तीस क्वेश्चन ओवरऑल हिस्ट्री पोर्शन से बनते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है हिस्ट्री PRELIMS एग्जाम के लिए। और इंडियन इकोनॉमी से 11 सवाल आए थे जिसमें 7 करंट अफेयर के थे, इसमें 4 प्रश्न आए थे, इसमें करीब 2 करंट अफेयर के थे, 8 क्वेश्चन इसमें आए थे 2021 में, मोस्टली करंट अफेयर से लिंक होकर के आए थे। तो इकोनॉमी स्टैटिक और इकोनॉमी करंट अफेयर में क्या डिफरेंस होता है इसको एक बार देख लेते हैं। इकोनॉमी स्टैटिक और इकोनॉमी करंट अफेयर क्वेश्चन में डिफरेंस होता है। जब भी हम डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन या फिर एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन या फिर जो इस्टेब्लिश्ड नॉर्म्स हैं, जो नियम है, नियम कायदे कानून जो सरकार बना चुकी है उस पर बात करते हैं तो वो होता है आपका इकोनॉमी स्टैटिक, हम लोग उसको बोलते हैं। जैसे इसमें पूछा कि पॉवर्टी एस्टिमेशन का क्या मेथड भारत में फॉलो किया जाता है, तो हेड काउंट रेशियो फॉलो होता है, कैलोरी इंटेक से भी पॉवर्टी एस्टिमेशन भारत में हुआ है और household income, household consumption expenditure से होता है। पर कैपिटा इनकम से भारत में कभी पॉवर्टी एस्टिमेशन होता नहीं, क्योंकि पर कैपिटा इनकम भारत में नहीं अवेलेबल हो पाती कई बार, और एक कुछ पैरेलल इकोनॉमीज भारत में चल रही हैं, इनफॉर्मल सेक्टर है, तो इसमें क्या होता है कि भारत में पर कैपिटा इनकम से पॉवर्टी एस्टिमेशन नहीं हुआ है कभी आज तक। तो ये हो गया इकोनॉमी। अब मान लीजिए पॉवर्टी एस्टिमेशन का कोई नया मेथड अनाउंस हो जाता है तो वो हो जाएगा इकोनॉमी करंट अफेयर। जैसे इकोनॉमी करंट अफेयर में जो नया इकोनॉमिक सर्वे या फिर जो नया बजट आता है उससे कई बार प्रश्न आते हैं। ये पेपर है 2020 वाले पेपर का, और इसमें बजट 2020-21 से देखिए प्रश्न पूछा गया है। कृषि की आय दोगुनी करने के लिए ग्रामीण विकास पर ध्यान केंद्रित किया गया है बजट 2020-21 में, और इसमें 16 पॉइंट प्रोग्राम कृषि सिंचाई ग्रामीण विकास के लिए यहाँ पे अनाउंस किए गए थे। तो अब आप ये मान के चलिए अगर बजट से आपके 2025 वाले पेपर में सवाल आया तो किस बजट से प्रश्न आएगा? बजट आएगा बजट 2025-26 से, ये आप मान के चलिए। तो बजट 2025-26 से यहाँ पे प्रश्न पूछा जाएगा, ना कि बजट 2020-21 से। तो ये हो गया इकोनॉमी करंट अफेयर। जैसे बजट से ये प्रश्न बन सकता है, 2021 वाले एक पेपर में पूछा गया था कि 2021-22 के बजट में जो जो एलोकेशन किए गए हैं उसके हिसाब से इसको क्रम से लगा दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया।
मैं आपको जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब भी भी इकोनॉमी करंट अफेयर का सवाल होता है तो वो प्रश्न हर साल बदल जाएगा। आपकी बार जो सवाल आएगा 2024 वाले पेपर में या फिर आपके 2025 वाले पेपर पेपर में वो लेटेस्ट बजट से आएगा, पुराने बजट से नहीं। जैसे पुरानी कोई गवर्नमेंट स्कीम पूछी या पुरानी जो कमिटीज़ हैं पॉवर्टी एस्टिमेशन संबंधित या फिर किसी अन्य कार्य के लिए बनाई गई कमेटी, उससे संबंधित अगर चीज़ें पूछेंगे तो उसको हम लोग कहेंगे इकोनॉमी करंट अफेयर। जैसे पुरानी स्कीम्स इसमें पूछी नाबार्ड की स्थापना कब हुई, किसान क्रेडिट कार्ड कब आया था और establishment of regional rural bank ये कब कब हुआ था, तो ये आपका इकोनॉमी स्टैटिक हो गया। इकोनॉमी में डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन की कोर इन्फ्लेशन क्या होता है, हेडलाइन इन्फ्लेशन क्या होता है, डब्ल्यूपीआई क्या होता है, सीपीआई क्या होता है, ठीक है, एब्सोल्यूट पॉवर्टी किसे कहते हैं, ये सब जो चीज़ें डेफिनेशन बेस्ड है, जो इस्टेब्लिश डेफिनेशन है उसको हम लोग बोलेंगे इकोनॉमी स्टैटिक, और जो नवीन चीज़ें पूछेंगे उसको बोलेंगे इकोनॉमी करंट अफेयर। जैसे अगर आपसे पूछें कि रिप्लेसमेंट लेवल फर्टिलिटी की वैल्यू क्या होती है तो ये हो जाएगा 2.1, ये स्टैटिक हो गया। लेकिन अभी भारत में पूछें कि टीएफआर कितनी चल रही है, जैसे ये पूछा प्रीवियस ईयर में 2015-16 के हिसाब से, अगर 19-20 के हिसाब से पूछें तब ये आंसर डिफरेंट हो जाएगा, तो इसको हम लोग बोलेंगे economy current affair. General science के इसमें क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, साइंस टेक्नोलॉजी क्वेश्चन यूपीपीएससी में कम आते हैं। साइंस टेक्नोलॉजी जैसे यूपीएससी में आजकल ज़्यादा पूछी जा रही है, इसमें जनरल साइंस आती है। जनरल साइंस और साइंस टेक में क्या अंतर है इसको भी देख लेते हैं थोड़ा सा। जनरल साइंस का मतलब हो गया जो हम चीज़ें डेफिनेशंस एनसीईआरटी में पढ़ते हुए आ रहे हैं, जो इस्टेब्लिश्ड चीज़ें हैं, जैसे कौन क्या होता है, हमारे बॉडी की वर्किंग कैसी होती है, कौन से केमिकल का क्या यूज़ है। जैसे आपसे पूछ लें कि वुड स्पिरिट जो है किसे कहते हैं, वुड स्पिरिट, वुड स्पिरिट क्या है, मिथाइल अल्कोहल है, मिथाइल अल्कोहल इसी को बोलते हैं, और इसी को बोलते रहेंगे जब तक ये बदल नहीं दिया जाता। जबकि जो टेक्नोलॉजी है वो लगातार चेंज हो रही है। एआई आया है, फिर आपने देखा कई सारे जीपीटी सिस्टम आ गए हैं, जीपीटी का फुल फॉर्म आपसे पूछ लें, या फिर जो कई सारे लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स आ गए हैं, लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स एलएलएम जिसको बोलते हैं, कई सारे नए रोबोट्स चैटबॉट्स लॉन्च किए जा रहे हैं, तो ये तो लगातार बदल रहे हैं ना। जैसे चैट जीपीटी किसका था, ओपन एआई का था, फिर गूगल ने अपना कौन सा लॉन्च किया है, बार्ड लॉन्च किया है, एलॉन मस्क ने अपनी कंपनी का अलग लॉन्च किया है। तो इन सब के नाम जो है ये तो हम नहीं पढ़ सकते हैं पहले से किसी बुक में, ये तो नवीन टेक्नोलॉजी है जो जनरली इवॉल्व हो रही है। भारत का जो चंद्रयान मिशन है वो कंप्लीट हो चुका है, अब हम गगनयान की ओर देख रहे हैं, समुद्रयान की ओर देख रहे हैं, नए नए मिशन आ रहे हैं। भारत ने जो अपना लक्ष्य रखा है अपना इंटरनेशनल स्पेस सेंटर स्थापित करने का, वो कब तक का है, ये सब चीज़ें नवीन टेक्नोलॉजी है। और जो हमारी बॉडी की वर्किंग है, जो केमिकल फार्मूलाज है जो हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, किस राशि का क्या यूनिट होता है, वो सारी चीज़ें, किस हम लोग क्वांटिटी से क्या क्या मापते हैं। जैसे दो हज़ार इक्कीस वाले पेपर में पूछा था कि ब्लड ग्लूकोज लेवल किससे मापते हैं, तो ये सारी चीज़ें, ये स्टैटिक इकोनॉमी, स्टैटिक साइंस या फिर जनरल साइंस में आ जाएंगे। और जो टेक्नोलॉजी लगातार इवॉल्व हो रही है, जैसे कार्बन फाइबर्स हैं, काफ़ी चर्चा में है, कार्बन फाइबर्स, ये किसी एनसीईआरटी बुक में दिया नहीं था क्योंकि एनसीईआरटी जब छपी तब कार्बन फाइबर अस्तित्व में नहीं था, लेकिन अब ये चर्चा में है क्योंकि ये स्टील जितना मजबूत है और प्लास्टिक से भी हल्का है। ठीक है, तो ये कार्बन फाइबर अब चर्चा में आया है। हमने यहाँ पे क्या पढ़ा है अपने जनरल साइंस में बुक्स में? पॉलीमर्स पढ़े हैं, पॉलीमर्स पढ़े हैं। तो ये हो गया पॉलीमर, क्या हो गया ये जनरल साइंस हो गया, और कार्बन फाइबर क्या हो गया, साइंस टेक्नोलॉजी हो गया। तो जनरल साइंस के आपके 19 सवाल, 22 सवाल, 24, 11, 22 इस तरीके से आते हैं। साइंस टेक्नोलॉजी वाले प्रश्न हमारे मंथली करंट अफेयर से कवर हो जाते हैं, तो उसको अलग से आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती। मंथली करंट अफेयर में ऑलरेडी एक सेक्शन अब हमारे मैगजीन में होने लगा है साइंस टेक्नोलॉजी वाला, उससे कवर हो जाते हैं सारे सवाल। इंडियन पॉलिटी के 22 प्रश्न इसमें, 16 प्रश्न इसमें, 26 इसमें, 20 इसमें और 22 इसमें, इस तरीके से आए, मतलब 20 के अराउंड पॉलिटिक्स सवाल आने ही आने हैं। इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी 21 से लेकर 22-23 प्रश्न इसमें कई बार आ जाते हैं। 21 इधर आए, 18, 16, 16, 18 इस तरीके से प्रश्न आए। फिर आप देखें इन्वायरमेंट इकोलॉजी से 6 प्रश्न, 8 प्रश्न, 4, 13 प्रश्न भी आ चुके हैं एक, एक ईयर में, 12 प्रश्न आ चुके हैं। यूपी जी के यूपी करंट अफेयर से 6-7 सवाल आते हैं, ये यहाँ पे दिया हुआ है। नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर से 29 से 30 सवाल आते हैं, कभी 33 भी आए हैं, 28 भी आए हैं, 29 30 इस तरीके का होता है। मिसलेनियस के जो टॉपिक्स होते हैं, जैसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हो गया, उनके हेडक्वार्टर कहाँ है, उनका हेड कौन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का हाल में कोई चीज़ हुई है तो वो सब अपडेट जो पूछी जाती है, जो एग्रीकल्चर का मिनरल डेटा पूछा जाता है, ये सारे जो डेटा वाइज चीज़ें जो बदलती रहती हैं, ये 10 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन, 12 क्वेश्चन, 22 सवाल तक आए हैं एग्जाम में। और ये बहुत हाई यील्ड टॉपिक हम लोग इसको बोलते हैं। मिसलेनियस पीडीएफ इस वजह से हम लोग हमेशा रिकमेंड करते हैं कि आपको स्टडी करना चाहिए, क्योंकि ये डेटा वाला पोर्शन होता है और इसमें कुछ डेटा याद करके सेंसस का, अर्बनाइजेशन का, लेटेस्ट रिपोर्ट वगैरह फॉलो करके आप अच्छे नंबर ऑफ क्वेश्चंस निकाल सकते हैं। तो ये ओवरव्यू हो गया। अब ये strategy ऐसा हो सकता है आपके प्रीलिम से पहले हम कुछ अपग्रेड करके दें, चेंज करके दें, लेकिन अभी के लिए ये मान के चलिए कि इतना इतना वेटेज है। जैसे यूपी जी के है, मान लीजिए आप डेली पाँच पाँच घंटे पढ़ रहे हैं तो उसका लाभ नहीं, क्योंकि उससे छः सात क्वेश्चन आने हैं। तो ये ओवरव्यू हो गया कि कौन कौन से सब्जेक्ट जरूरी हैं। जैसे आपने नोटिस किया कि हिस्ट्री जरूरी है और साइंस ज़रूरी है, ज्योग्राफी ज़रूरी है, पॉलिटी ज़रूरी है, तो ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जो pre में भी इनका वेटेज है, MAINS में भी वेटेज है। तो इसीलिए यहाँ पर अब बात कर लेते हैं कि शुरू में बेसिक आपको क्या पढ़ना है और थ्री स्टेज की strategy क्या होती है। तो pre MAINS के ये कुछ टॉपिक्स होते हैं जो कॉमन होते हैं, तो इसी वजह से इन्हीं के बेसिक बुक्स आपको रिकमेंड की जाती है। जैसे यूपी जीके की कोई बेसिक बुक नहीं हो सकती है, आर्ट कल्चर की कोई बेसिक बुक हम यहाँ पे नहीं रिकमेंड करते हैं। जिसका वेटेज है pre MAINS में उसी का बेसिक आपको कवर करना पड़ता है पहले स्टेज में। जैसे मॉडर्न हिस्ट्री और आधुनिक भारत का इतिहास हम लोग जो कह सकते हैं pre में भी जरूरी है ही, आठ नौ क्वेश्चन PRELIMS के लिए, और जीएस पेपर वन में भी इसका रोल है।
पॉलिटी राज्य व्यवस्था के लिए एम लक्ष्मीकांत की किताब यहाँ पे इंपॉर्टेंट होती है PRELIMS के लिए और जीएस पेपर टू के लिए। आर्ट कल्चर में सिर्फ MAINS में आता है, इस वजह से प्रारंभिक परीक्षा में जो तथ्य वगैरह होते हैं उसके लिए हम छोटी सी पीडीएफ दे देते हैं, फैक्चुअल लिस्टिंग उसी से कवर हो जाता है। बहुत बेसिक यहाँ पे आर्ट कल्चर में नहीं बनाना है। और ज्योग्राफी के लिए pre में भी इसमें वेटेज है, फिजिकल ज्योग्राफी का जीएस पेपर वन में भी है। इन्वायरमेंट में pre और जीएस थ्री MAINS में बेसिकली अपडेट्स इसमें पूछे जाते हैं, कोई स्कीम आ गई एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के बारे में विवेचना करने को आ सकता है। तो एनवायरमेंट का बेसिक्स आता है PRELIMS में और कॉन्सेप्ट आता है MAINS में, अप्लाइड जिसको हम लोग बोलते हैं। साइंस इसमें आती है PRELIMS में, लेकिन साइंस टेक आती है जी एस थ्री MAINS में। करंट अफेयर के लिए सिर्फ studyforcivilservices को फॉलो करिए, pre MAINS और इंटरव्यू तक के लिए पूरा support studyforcivilservices का आपको मिलता रहेगा। कैसे क्या पढ़ना है, क्या वेटेज है और किस पीडीएफ का क्या महत्व है, हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। कुछ बेसिक बुक्स की रीडिंग रिकमेंडेड है और वो बेसिक बुक हमने शेयर भी कर दी है आपके ग्रुप में, आप देखेंगे। अभी मैं टॉपिक वाइज किस सब्जेक्ट के लिए कौन सी बुक है वो भी बता दूंगा, लेकिन ये समझिए कि पॉलिटी के लिए एम लक्ष्मीकांत की किताब यहाँ पे ज़रूरी है और रिकमेंडेड है, क्योंकि MAINS में भी इसका महत्व है। आपको PRELIMS में भी पढ़ना है और MAINS में भी आपको हेल्प करती है। ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग आपकी बन जाएगी। बाकी PRELIMS के लिए कंपाइलेशन लिस्टिंग जो आएगी सिक्स वर्जन, वो आपके लिए सफिशिएंट होगी। फिर ज्योग्राफी के लिए कक्षा छः से बारह तक की न्यू एनसीईआरटी बुक्स यहाँ पे रिकमेंडेड होती है। अगर आप छः से बारह नहीं करते तो कम से कम नाइन से ट्वेल्थ यहाँ पर रिकमेंडेड होता है, लेकिन सिक्स से भी कर लेंगे तो कोई इसमें घाटा नहीं है, अभी तो किया जा सकता है। अगर आपका टारगेट 2025 ही है, आराम से सब चीज़ें कंप्लीट की जा सकती हैं, बहुत शनय शनय आप कंप्लीट कर सकते हैं बिना किसी जल्दीबाजी के। तो ये हो गया। और फिर अगर देखें तो हिस्ट्री में ओल्ड एनसीईआरटी बुक्स तीन खाली रिकमेंडेड है, एंशिएंट के लिए यानी प्राचीन भारत के इतिहास के लिए आर एस शर्मा किताब, मध्यकालीन के लिए सतीश चंद्रा की, मॉडर्न के लिए विपिन चंद्रा की किताब, इकोनॉमी के लिए क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ रिकमेंडेड है, माइक्रो इकोनॉमिक्स केवल। लेकिन अगर, अगर सिर्फ नाइन्थ वाली भी कर लेंगे, क्योंकि इसमें आ, कह सकते हैं एम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी के बारे में है, तो उतना भी बेसिक सफिशिएंट है। बाकी क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक का पूरा समरी भी हम दे देते हैं, तो अलग अलग बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती है। अब देखिए सब्जेक्ट वाइज क्या कैसे पढ़ना है इसको समझ लीजिए, क्योंकि ये सवाल बार बार पूछा जाता रहता है कि सर सब्जेक्ट वाइज कैसे क्या पढ़ें। हिस्ट्री के लिए क्या करना है, हिस्ट्री के लिए जो ऊपर बेसिक बुक बताई गई है उसकी एक रीडिंग करना है। एंशिएंट के लिए आर एस शर्मा की, मिडवल के लिए सतीश चंद्रा की, एस चंद्रा की, और मॉडर्न के लिए जो कह सकते हैं विपिन चंद्रा की किताब है। अगर आपके पास विपिन चंद्रा नहीं है स्पेक्ट्रम में तो उससे भी कंप्लीट कर सकते हैं अगर चाहें तो। वैसे विपिन चंद्रा आपको करना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा फैक्ट में नहीं डूबना है शुरू से, आपको बेसिक स्टोरी लाइन बनानी है हिस्ट्री के लिए। अच्छा, कुछ लोग समझते हैं कि इन किताबों से क्या पेपर में हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, ये सब बेसिक बनाने के लिए है और बेसिक बनाना ज़रूरी है, तभी आपको कंपाइलेशन लिस्टिंग का मैक्सिमम बेनिफिट मिलता है। तो क्या करना है, आपको बेसिक बुक की रीडिंग करनी है एक बार, फिर क्या कर सकते हैं, studyforcivilservices का पापा वीडियो एंशिएंट का, मिडवल का, मॉडर्न का कवर कर सकते हैं रिवीजन के लिए। अगर वीडियो आपको लंबा लगता है, वीडियो देखने का आपके पास कोई टाइम नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं कि जो बेसिक बुक है उसकी आप एक बार रीडिंग कर लीजिए और हिस्ट्री के जो क्वेश्चन है उनको लगा लीजिए और जो समरी पीडीएफ है हिस्ट्री की उसको एक बार रीड कर लीजिए, वो भी सफिशिएंट है। पापा वीडियो आप स्किप कर सकते हैं, अगर पापा वीडियो देखते हैं तो समरी स्किप कर सकते हैं। कोई भी एक काम आप करिए, हिस्ट्री के क्वेश्चंस लगाते रहिए, फिर आपको कंपाइलेशन लिस्टिंग मिल जाएगी सेकंड स्टेज के कंप्लीट होते ही, और फिर जो है आप कंपाइलेशन लिस्टिंग पढ़ते रह सकते हैं, क्विज के क्वेश्चंस करिए, पीवाईक्यू करिए, इस तरीके से हिस्ट्री PRELIMS के लिए पूरी होगी। अब ज्योग्राफी के लिए सुनिए। ज्योग्राफी के लिए एनसीईआरटी सिक्स से ट्वेल्थ बेसिक बुक आपको कंप्लीट करनी चाहिए, बिल्कुल की भी जा सकती है। सभी का क्लास वाइज पापा वीडियो बना हुआ है। अगर आपको लगता है कभी बुक नहीं पढ़े हैं ज्योग्राफी की तो क्या करिए, पापा वीडियो देख डालिए एक बार पहले और फिर बुक पढ़ना शुरू करिए, आपको सब चीज़ें अच्छे समझ में आएगी। बुक में भी कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं फॉलो करिए कि अरे सर इसमें तो जब जुपिटर के सैटेलाइट ही गलत लिखे हुए हैं। देखिए एनसीईआरटी से बेसिक बनाना है, आपको फैक्ट नहीं कवर करना है। फैक्ट अवॉइड करिए एनसीईआरटी में। कोई फैक्ट लिखा हुआ है कि जो है भारत में इस राज्य में सबसे ज़्यादा ये पाया जाता है, उसको इग्नोर करिए। वो सब तो हम देंगे आपको मिसलेनियस में सारे आंकड़े, करंट अफेयर में सब चीज़ें कवर करेंगे। यहाँ पर बेसिक समझिए, बेसिक मतलब रिवर की अवधारणा क्या है, रिवर कहाँ से निकलती है, माउंटेन कैसे बनते हैं, टेथिस सी क्या है, हिमालय कैसे बने हैं, पेनिनसुलर प्लेट्यू कितने भागों में डिवाइडेड है, ये सब जो बेसिक चीज़ें जो कई बार आप लोग स्किप कर देते हैं उसमें समस्या होती है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि बेसिक बुक से बेसिक यहाँ पे कवर करना है। फैक्चुअल के लिए चिंता मत करिए, फैक्ट्स तो बहुत सारे आपको दिए जाएंगे कंपाइलेशन लिस्टिंग के फॉर्म में, आपको क्विज कराई जाएगी, टेस्ट सीरीज में बहुत सारे फैक्ट जो जरूरी वाले सब कराए जाएंगे, लेकिन अभी बेसिक बनाइए। बेसिक के बिना फिर फैक्ट तैयार करने में लोगों को बहुत समस्या होती है, जो अभी बैठे रहते हैं और फिर सोचते हैं कि बस क्या है कंपाइलेशन लिस्टिंग पढ़ के PRELIMS निकाल देंगे, तो उनका क्या रहता है कि ना PRELIMS अच्छे से निकल पाता है, मान लीजिए निकल भी गया तो वो MAINS का नहीं कर पाते हैं। बेसिक जरूरी है इसके लिए, बेसिक को इग्नोर नहीं करिए। मैं रिपीट कर देता हूँ, सिक्स से ट्वेल्थ तक की बेसिक बुक्स आपको एनसीईआरटी वाली न्यू जो दी गई हैं, जिसकी पीडीएफ आपको ग्रुप में दे दी गई है, हिंदी इंग्लिश में अलग अलग, उसको कवर कर लीजिए। उसके बाद studyforcivilservices की लिस्टिंग कंपाइलेशन यहाँ पे सफिशिएंट होगी। ज्योग्राफी के क्वेश्चन बैंक आप लगा सकते हैं, पीवाईक्यू लगा सकते हैं इसको कंप्लीट करने के बाद, और कंपाइलेशन लिस्टिंग का वेट कर लीजिए, जब तक नहीं होता तब तक इसको रिवाइज करते रहिए। पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत सिर्फ एक किताब जो बताई गई जो आपको बाहर से लेना है। लक्ष्मीकांत की बुक हम नहीं शेयर कर सकते हैं अपने paid group में क्योंकि वो कॉपीराइटेड मटेरियल है, किसी और का कॉपीराइट है। आप उसको खुद परचेज करिए शॉप से, आप सिक्स्थ एडिशन ले सकते हैं, सेवन्थ भी अब आ गया उसका। कुछ चैप्टर्स यूपीएससी के लिए जो जुड़े हैं सेवन्थ में वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिक्स्थ से भी काम हो जाएगा जिनके पास सिक्स्थ है। उससे आप बारीकी समझने की कोशिश करिए, जो पॉलिटी है इंडियन पॉलिटी का जो बेसिक्स है उसकी समझने की कोशिश करिए। PRELIMS में ज़्यादातर लिस्टिंग्स और फैक्ट आते हैं, तो लेकिन जीएस पेपर टू जो है उसके लिए अवधारणाएं बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है लक्ष्मीकांत की रीडिंग। लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ने के बाद पॉलिटी के टॉप 500 क्वेश्चंस हमने प्रैक्टिस के लिए दिए हैं, उसको आप फॉलो कर सकते हैं, तब तक फिर कंपाइलेशन लिस्टिंग आ जाएगी, उससे आप PRELIMS के लिए रिवाइज करते रहिए।
विज्ञान के लिए studyforcivilservices के लिए पापा वीडियो की पीडीएफ हमने दे दी है, उससे आप बेसिक बनाइए। टॉप 600 एनसीईआरटी क्वेश्चंस दे दिए हैं, एनसीईआरटी बुक्स के ही उसको आप लगा सकते हैं और कंपाइलेशन लिस्टिंग जो आ जाएगी PRELIMS के लिए वही सफिशिएंट होगी। साइंस के लिए साइंस की आपको बुक क्लास वाइज नहीं पढ़नी है, जो पापा वीडियो दिया गया है वही सफिशिएंट है और पापा वीडियो नहीं पढ़ सकते हैं, पापा वीडियो की पीडीएफ भी हमने बना करके दे दी है। एनवायरनमेंट के लिए studyforcivilservices की समरी पीडीएफ टॉप 400 क्वेश्चंस फिलहाल दे दिए गए हैं, इससे इस, इतना ही सफिशिएंट है अभी के लिए। studyforcivilservices की समरी से बेसिक बनाइए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लीजिए। एनवायरनमेंट की कंपाइलेशन लिस्टिंग जो आ जाएगी PRELIMS के लिए केवल उसी को पढ़िएगा। MAINS के लिए भी एनवायरनमेंट का जो आपको कंटेंट MAINS ग्रुप में अलग से मिला होगा उससे होगा, क्योंकि एनवायरनमेंट में ज़्यादातर करंट अफेयर आते हैं MAINS में। अर्थव्यवस्था के लिए हमने बताया क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक की मैक्रो इकोनॉमिक्स की समरी हमने दे दी है। अगर बुक पढ़ना चाहते हैं तो नाइन्थ की जरूर पढ़ लीजिए, अदरवाइज बुक्स आप स्किप करके तो ये समरी दी हुई है ना, इसको पढ़ लीजिए आप। और फिर इकोनॉमी की हमने बेसिक फैक्ट की डेफिनेशंस की कंपाइलेशन दे दी है स्टैटिक इकोनॉमी के लिए। मतलब स्टैटिक इकोनॉमी आप लोग अगर सोच रहे हो कि कैसे तैयार करें, तो जो इकोनॉमी की हमने कंपाइलेशन पीडीएफ दे दी है ग्रुप की शुरुआत में ही, उससे आपकी स्टैटिक इकोनॉमी और जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो कवर हो जाएंगे इकोनॉमी के। आप इन्फ्लेशन की डेफिनेशन नहीं जानते हैं, आप अगर डब्ल्यू पी आई नहीं जानते हैं, कितने इंडेक्सेस आते हैं, कोर इंडस्ट्रीज भारत की कौन कौन सी है, भारत की इंडस्ट्रियल पॉलिसी कितनी बार रिवाइज हुई है, ये सारी चीज़ें सब इसमें बेसिक इकोनॉमिक कंपाइलेशन में कवर करा दी गई है। तो करंट अफेयर इकोनॉमी का कैसे कवर होगा? करंट अफेयर कवर होगा जब यूनियन बजट, यूपी बजट, ये सब आपको नया दिया जाएगा। इकोनॉमिक सर्वे जो सरकार द्वारा नया जारी किया जाएगा 2025 वाला वो दिया जाएगा। बजट 2025 वाला जरूरी है, हालांकि 24 वाला भी आपको मिल जाएगा रेफरेंस के लिए, अच्छे समझने के लिए। जब बजट का हम बनाएंगे, क्योंकि चुनाव के बाद ही अब बजट आएगा, ये चुनाव का वर्ष है तो बजट फेब में नहीं आता, जुलाई में आता है। तो जुलाई तक जो बजट आएगा उसको हम लोग समराइज करके आपके ग्रुप में देंगे। बाकी करंट अफेयर के लिए हमने बता दिया, daily current affair basic understanding और MAINS की अंडरस्टैंडिंग के लिए पढ़ते रहिए। डेली अपडेट्स के लिए डेली करंट अफेयर का जो कह सकते हैं क्विज वगैरह है, ये शुरू हो जाएगा। क्विज ग्रुप आपका शुरू होगा 2024 के PRELIMS होने के बाद, मतलब जुलाई एंड तक आप मान के चलिए आपका क्विज ग्रुप शुरू हो जाएगा। मंथली करंट अफेयर पीडीएफ हर माह के अंत में भेजी जाती है, प्रारंभिक परीक्षा में पूछे जाने वाले सवालों को कवर करती है, तो वो आपको कवर करते रहना है। जैसे जैसे दी जा रही है उसको कवर करते रहिए। मिसलेनियस टॉपिक्स जो अपडेटेड अभी तक हैं वो हमने दे दिए हैं। 2025 में आपका पेपर है, कई आंकड़े कई बार बदल जाते हैं, तो जो भी अपडेट होगा, मान लीजिए I S F R नहीं आएगी आपके एग्जाम के लिए, वो आपको अपडेट करके दी जाएगी। यूपी स्पेशल में यूपी स्टैटिक जीके आती है, यूपी करंट अफेयर आती है। तो यूपी स्टैटिक जीके और यूपी के यूपी जीके के टॉप 1000 क्वेश्चन ये स्टैटिक के लिए हैं, बाकी यूपी करंट अफेयर आपके ग्रुप में आता रहेगा। यूपी बजट, यूपी का कोई भी अपडेट आ गया, कोई रिपोर्ट आ गई, वो आपके ग्रुप में मिलता रहेगा। यूपी स्टैटिक इससे कवर होगा, यूपी स्टैटिक के नोट्स से और 1000 क्वेश्चन से। स्टैटिक मतलब उत्तर प्रदेश कितने इकोनॉमिकल जोन्स में डिवाइडेड है, कितने इकोलॉजिकल जोन्स में डिवाइडेड है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में कितने बर्ड सेंचुरी हैं अभी तक, उत्तर प्रदेश में रामसर साइट कितने, ये सब स्टैटिक के नोट्स में कवर है। और उत्तर प्रदेश का जितना भी करंट अफेयर है वो आपको मंथली बेसिस पर मिलता रहेगा। uppsc 2025 में मैंने जैसे थ्री स्टेज strategy के बारे में बात की है, तो ये क्या है इसको समझिए।
अब अपनी strategy को, जो कि एक लॉन्ग टर्म strategy है, इसको तीन हिस्सों में तोड़ सकते हैं। पहला स्टेज होगा पाँच घंटे डेली आपको स्टडी करना है। ये जो पहला स्टेज है ये लास्ट करना चाहिए थर्टी डेज से लेकर फोर्टी फाइव डेज तक। मतलब जितना भी हमने बेसिक आपको स्टडी मटेरियल और बुक्स बताए हैं, ये आपको थर्टी से फोर्टी फाइव डेज तक कंप्लीट करना चाहिए। बेसिक बुक आपको कवर करनी है हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी की, सिर्फ तीन कवर करनी है और तो किसी सब्जेक्ट की बताई नहीं गई है। डे अंडरस्टैंड करना है आपको daily current affair. Daily current affair को कॉम्प्रिहेंसिवली अंडरस्टैंड करने के लिए दस पंद्रह दिवस यहाँ पर काफ़ी है। पहले ऐसा हो सकता है कि आपको एक दिन का करंट अफेयर कवर करने में दो ढाई घंटे लग रहे हैं, फिर जो है कम टाइम लगेगा, डेढ़ घंटे लगेगा, फिर एक घंटे। आपको तीस मिनट में लाना है कि तीस मिनट में आप डेली करंट अफेयर कवर करके नोट्स भी बना सकें। और सब पूरा उदाहरण मैं आपको अभी एक एक करके देने वाला हूँ कैसे ऐसा कर सकते हैं। दो मंथ का प्री स्पेशल करंट अफेयर आपको इस पूरे फर्स्ट स्टेज की जर्नी में कवर कर लेना है। यूपी करंट अफेयर जितना कवर करना है वो आप, मतलब यूपी करंट अफेयर जो की पीडीएफ जो दी गई है वो आपको कवर कर लेना है। पीवाईक्यू एनालिसिस जो है स्टडी कर, करना शुरू कर दीजिएगा। पीवाईक्यू का अभी सिर्फ एनालिसिस करिए, उसके मतलब कह सकते हैं रिवाइज मत करिए ना, उसको तैयार करने की कोशिश करिए। पीवाईक्यू में एनालिसिस ये करिए कि किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, कितने लेंदी क्वेश्चंस बनते हैं, एक पेपर में कितने टफ कितने ट्रिकी क्वेश्चन बन रहे हैं, क्या आप इन क्वेश्चंस का आंसर एनसीईआरटी बुक पढ़ के कर सकते हैं कि नहीं, और नोट मेकिंग कैसे करें। जो जीएस के टॉपिक्स हैं उस पर जो है थोड़ा सा मतलब काम करना आपको शुरू करना है, ये बेसिक होगा। कई लोग पूछते हैं सर बेसिक में कवर कर, क्या करना है, तो ये सब आपको बेसिक में कवर करना है, एक्सप्लिसिटली मैंने यहाँ पे बता दिया है। पीवाईक्यू एनालिसिस और नोट मेकिंग आपको करने की अवधारणा बनाना शुरू करना है। नोट मेकिंग अभी कैसे कर सकते हैं इसका उदाहरण मैं अभी देने जा रहा हूँ। सेकंड स्टेज में क्या करना है, सेकंड स्टेज में करना है कि जो बचा हुआ स्टडी मटेरियल है, जैसे इकोनॉमी की कंपाइलेशन है वो आपको स्टडी करनी है, एनवायरनमेंट की समरी जो है स्टडी कर लेनी है, उसके अलावा जो भी टॉपिक मिसलेनियस का कोई बच रहा है, कोई अलग पीडीएफ हमने गवर्नमेंट स्कीम वगैरह की दी है उसको रिवाइज करना शुरू करिए। एक्चुअल पीवाईक्यू स्टडी यहाँ से शुरू कर सकते हैं। पीवाईक्यू काफ़ी सारे हैं, इस वजह से एक बार सेकंड स्टेज में पढ़िए और एक बार फाइनली थर्ड स्टेज में। आपको टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर डेली करंट अफेयर कवर करने का कम करना है, बीस पच्चीस मिनट में डेली, डेली करंट अफेयर यहाँ पर कवर करना शुरू कर दीजिएगा। और कोशिश करिए कि अब नोट मेकिंग ना करें, क्योंकि अब आप उतना अंडरस्टैंड कर चुके होंगे कि डेली करंट अफेयर में क्या क्या हमारे PRELIMS के काम का है, क्या क्या MAINS के काम का है। आपको MAINS का स्टडी मटेरियल यहाँ पर पढ़ना शुरू कर देना चाहिए सेकंड स्टेज ऑफ प्रिपरेशन में, यानी कि PRELIMS ग्रुप ज्वाइन करने के पचास दिवस बाद आप चाहें तो एडमिशन लेकर के हमारा MAINS ग्रुप में MAINS का जो एटलीस्ट कंटेंट है जी एस वन से लेकर सिक्स तक का और हिंदी का, उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। मॉडल, मॉडल ए से देखना शुरू कर दीजिए। हिंदी में जो याद करने वाली चीज़ें हैं, जो फॉर्मेटिंग वाली चीज़ें हैं, जो कई सारे विलोम आपको याद करने होते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द वो याद करना शुरू कर दीजिए। और सिक्स मंथ का प्री स्पेशल करंट अफेयर और यूपी करंट अफेयर आपका तैयार हो जाना चाहिए। क्विज प्रैक्टिस आपकी शुरू हो चुकी होगी जुलाई एंड से, उसको करना शुरू कर दीजिए। ये आपको सेकंड स्टेज में करना है। कई लोग ऐसे होंगे जो PRELIMS ग्रुप के साथ ही MAINS ग्रुप में आ गए होंगे, तो कई लोग कंफ्यूज होंगे कि क्या MAINS की स्टडी पहले डे से शुरू करें, तो नहीं, मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले आप बेसिक कवर कर लीजिए और फिर सेकंड स्टेज में PRELIMS और MAINS के साथ साथ स्टडी करना शुरू करिए। यहाँ पर स्टडी ड्यूरेशन आपकी बढ़ेगी, इसीलिए छः से सात घंटे फिर आपको स्टडी करना पड़ेगा।
थर्ड स्टेज की अगर मैं बात करूँ तो कॉम्प्रिहेंसिवली आपको UPPSC PYQ topic wise जो दिए गए हैं वो आपको कवर करने होंगे, जो पीडीएफ ग्रुप में गिवन है। हमारी टेस्ट सीरीज आपको थॉरली स्टडी करनी पड़ेगी जो आपको मिल चुकी होगी। पेड क्विज के सारे क्वेश्चंस फिर आपको लगाने पड़ेंगे। पेड क्विज में क्वेश्चंस की संख्या हम ऑलरेडी बढ़ा देते हैं जैसे ही PRELIMS नज़दीक होता है, और एमसीक्यू बैंक भी आपको फिर लगाना शुरू कर देना चाहिए। मल्टीपल टाइम्स कंपाइलेशन लिस्टिंग जो सिक्स वर्जन दी जा चुकी होगी, आपको उसका रिवीजन करना है बार बार लगातार। सो इसी तरीके से आपका जो है PRELIMS कवर होगा। ये थर्ड स्टेज जो है कब से शुरू होगी, जब exam date अनाउंस हो चुकी होगी, उसके अस्सी नब्बे दिवस जब बचे होंगे तब आप थर्ड स्टेज में आ जाएंगे प्रिपरेशन में। तो ये थ्री स्टेज की हमारी strategy है जो आपको follow करना चाहिए। अभी जिन लोगों ने follow किया है उनको काफ़ी लाभ मिला है 2024 वाले में। 2024 वाले से हमने थ्री स्टेज की strategy यहाँ पे इंट्रोड्यूस की थी और इससे काफ़ी लाभ जो है हमारे विद्यार्थियों को मिला है। तो टाइम फ्रेम यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा। थर्टी से फोर्टी फाइव डेज आपके कैलिबर पर डिपेंड करता है, ये बेसिक हो गया थर्टी से फोर्टी फाइव डेज। ये जो सेकंड स्टेज है ये PRELIMS की exam date से नाइन्टी डेज पहले तक खत्म हो जाना चाहिए। और लास्ट स्टेज जो है ये PRELIMS की exam date 2025 से नाइन्टी दिवस पहले आपका एक्टिवेट हो जाना चाहिए। ये टाइम फ्रेम रफली आपको रखना है। आप तो चाहे तो इसका प्रिंट या पिक ले करके अपने फ़ोन में रख लीजिए, और ये टारगेट भी यहाँ पर लिखे हुए हैं मोटा मोटा कि ये आपको follow करना है। फर्स्ट स्टेज ऑफ प्रिपरेशन में नोट मेकिंग करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, करें तो कैसे करें, किस तरीके से करें, अभी पूरा हमको भान नहीं है क्या क्या आता है, क्या क्या पूछा जा सकता है, सब कुछ इंपॉर्टेंट लगता है, क्या नोट करें क्या छोड़ें, ये कई लोग पूछते रहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि एक्चुअली ऐसा ही होता है, जब तक आप syllabus में गो थ्रू नहीं करेंगे, डीप डाइव नहीं करेंगे, आपको खुद नहीं समझ में आता है। हालांकि शुरुआत की जा सकती है, शुरुआत करने में ये कुछ टिप्स आप अपना सकते हैं। जो ऑलरेडी चीज़ें लिस्ट या टैबुलर फॉर्म में हैं उनको आप नोट नहीं करिए, उनको क्या करिए कि मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करने की कोशिश करिए। मल्टीपल टाइम्स रिवीजन भी उतना ही कारगर मेथड होता है जैसे कि नोट मेकिंग। और जो चीज़ें लिस्ट या टेबुलर फॉर्म में है उसको तो आपको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा syllabus है, बहुत सारे लिस्ट अभी आपको आगे मिलेंगे कंपाइलेशन में, लिस्टिंग में, टेस्ट सीरीज में कई बार लिस्ट बनाकर हम देंगे, लिस्टिंग वाइज क्वेश्चन पूछेंगे, ज्योग्राफी में, क्विज ग्रुप में पूछेंगे, अलग अलग तरीके से पूछेंगे, तो उसमें मल्टीपल टाइम्स रिवीजन कई बार आपको कई सारी चीज़ों का करना पड़ता है। तो कोशिश करिए जो चीज़ें ऑलरेडी टैबुलर फॉर्म में है उसको आप नोट नहीं करिए। दूसरी चीज़, मंथली करंट अफेयर पीडीएफ के नोट्स आपको मेरे हिसाब से नहीं बनाने चाहिए। इसको जितना बार आप रिवाइज करेंगे उतना ही अच्छा होगा। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि लिख लिख के याद करते हैं, मतलब आपने कोई चीज़ पढ़ी उसको आपने रफ नोट कर लिया और याद किया, वो आप कर सकते हैं, ठीक है। रफ नोट्स चाहे तो बना सकते हैं। नोट्स जो बनाएंगे आप बार बाद में जिसको देखेंगे, जैसे रफ नोट्स नहीं बनाते कुछ लोग, फेयर नोट्स बनाते हैं, मतलब नोट्स से ही रिवाइज करते हैं। तो नोट्स जब तक आपके शॉर्ट नहीं होंगे, क्रिस्प नहीं होंगे और रेलिवेंट नहीं होंगे, तब तक वो ज़्यादा काम का नहीं रहेगा uppsc के लिए, क्योंकि नोट करने को बहुत कुछ है। पीवाईक्यू के अनुसार आपके नोट्स होने चाहिए। इसी वजह से मैंने कहा कि जैसे जैसे सब्जेक्ट वाइज स्टडी करेंगे, थोड़ा थोड़ा पीवाईक्यू एनालिसिस करेंगे, सेकंड स्टेज तक आते आते खुद ही नोट मेकिंग आप अच्छे से सीख जाएंगे। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ तो आपको और अच्छे से मेरी बात समझ में आएगी।
सत्रह मई 2024 की करंट अफेयर पीडीएफ सपोज आपको मिलती है, इसके नंबर ऑफ पेजेस 11 हो रहे हैं, 11 से 15 के बीच रहता है, ज़्यादा न्यूज़ होती है तो 15, वैसे 11। शुरू के दो पेज यहाँ पर प्रमोशन के होते हैं और सेकंड पेज पर ये डेली टॉपिक की लिस्ट भी होती है। तो इसको अगर हम देखें तो चार टॉपिक हैं, कभी पाँच होते हैं कभी छः होते हैं। चार टॉपिक में ग्यारह पेज है और ये बाइलिंगुअल है, आप ध्यान रखिए हर चीज़ हिंदी और इंग्लिश में है। तो टॉपिक के नाम हिंदी इंग्लिश में है, पूरा जो कंटेंट है नीचे का वो हिंदी इंग्लिश में दो साइड है। तो इसको आप आधा मानिए, एक लैंग्वेज में साढ़े चार पेज मानिए। साढ़े चार पेज को हमको मैक्सिमम टू मैक्सिमम आधे पेज में एक पेज में नोट करने की आदत बनानी है। आप ये मान के चलिए कि जितना भी आप पेज पढ़ रहे हैं, मान लीजिए आप सौ पेज अगर कवर कर रहे हैं रीडिंग में, उसका नोट मेकिंग जो है पाँच से दस पेजेस के भीतर ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा होना ही नहीं चाहिए। ठीक है, अब आपको लगेगा कि सर हमें तो पता नहीं कैसे नोट करना है, कैसे पता चलेगा कि इंपॉर्टेंट क्या है। तो मैं बता रहा हूँ आपको कि ये आप रेगुलरली जब चीज़ों से गो थ्रू होंगे, जब फर्स्ट स्टेज ख़त्म कर रहे होंगे, जो बेसिक बुक बताया गया है उसका रीडिंग ख़त्म कर रहे होंगे, तब जा कर के आप नोट मेकिंग की पोजीशन पर आएंगे। पहले दिन से कोई भी नोट मेकिंग अच्छा नहीं करता है, ना ही कोई कर सकता है। आप ना हम, ना कोई एजुकेटर, ना कोई एस्पिरेंट जो सिलेक्ट हुए भी होंगे, उन्होंने पहले दिन से सबसे अच्छा नोट नहीं बनाया होगा। तो नोट मेकिंग एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, आप अपने आप में सुधार खुद देखेंगे। इनसाइट मैं आपको देने जा रहा हूँ किस तरीके से नोट कर सकते हैं अगर आप बेसिक पढ़े हुए हों तो। नोट मेकिंग के बेसिक तीन सोपान हैं। सबसे पहले तो आप रीड करिए, अंडरस्टैंड करिए, जो लिखा गया उसको समझने की कोशिश करिए और फिर लिखिए। नोट आपके तभी बड़े हो जाते हैं जब आप मतलब पढ़ते हुए लिखते जाते हैं तो वो जो है बड़े नोट बन जाते हैं, कई बार रेलिवेंट नहीं रहते हैं। आपको रीड करना है, फिर अंडरस्टैंड करना है और फिर राइटिंग की तरफ बढ़ना है। ये प्रोसेस आपको रखनी है, सिंपल। सबसे पहला टॉपिक है श्रम अधिकार पर जो विवाद या चर्चाएं जो चल रही हैं, श्रम अधिकार चर्चा या श्रम अधिकार बहस हम लोग बोल सकते हैं, लेबर राइट्स डिबेट। तो लेबर राइट्स डिबेट में हमको देखना है ये किसका टॉपिक है। सबसे पहले तो जी एस टू का है, तो हम, हम ही लिख देते हैं आपके लिए। तो इसमें आपको ज़्यादा कोई खास मेहनत करनी नहीं कि आपको सिलेबस खुद से ढूंढ करके उसको अलाइन करना है। हालांकि अलाइन करना भी खुद से आना चाहिए कि अगर हम ये ना लिख कर भी दें तो कालांतर में आप करीब एक महीने बाद बता सकें कि कौन सा टॉपिक किस सिलेबस का है। नोट मेकिंग आप जब करें तो टॉपिक वाइज आपको नोट करना चाहिए हमेशा ही, मतलब जो सेंट्रल थीम आप पकड़ रहे हो, जैसे आप अगर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में नोट कर रहे हैं तो किस चैप्टर पे आप हैं या फिर कौन सा सीक्वेंस ऑफ इवेंट आप कैच कर रहे हैं, वो आपका सेंट्रल थीम होना चाहिए। ऐसे ही लगातार हर चीज़ नोट करने जाने से आपका एक थीम पकड़ में नहीं आएगा। जैसे अगर हम बात कर रहे हैं एक्सट्रीमिस्ट फेज की, extremist phase of Indian National Congress की अगर बात कर रहे हैं तो उसको हम बीच में लिखेंगे और उसके आसपास जो गतिविधियां हो रही हैं या फिर उससे संबंधित जो चीज़ें हैं, जो संबंधित व्यक्तित्व हैं, संबंधित जो घटनाएं हुई हैं, उसको लिखेंगे। आपके नोट मेकिंग में ये होना चाहिए ये सारी चीज़ें। जिस भी विषय वस्तु को आप पकड़ें तो उसके बारे में लिखें कि वो क्या है। सबसे पहले तो वॉट बहुत ज़रूरी है, वॉट।
व्हाट यानी कि क्या है वो, उसका मतलब क्या है, मीनिंग क्या है, फिर वो चीज़ कैसे है या उसका महत्व क्या है, कहाँ पे हुई है। अगर किसी घटनाक्रम के बारे में बात कर रहे हैं तो कहाँ और कब, टाइमिंग कई बार ज़रूरी होती है, जैसे इतिहास में डेट्स आती हैं, इकोनॉमी में कई बार डेट्स आती रही हैं, यूपीपीएससी को डेट्स से बहुत प्यार है, आपको पता है। जब किसी भी फैक्चुअल पेपर में डेट्स का बहुत महत्व होता है, कोई भी चीज़ कब हुई, व्हेन शब्द बहुत इंपॉर्टेंट होता है, व्हेन शब्द पूछा जाता है, कोई अधिनियम कब आया, कोई घटना हिस्ट्री में कब हुई, इवन ज्योग्राफी में जैसे पहला सेंसस कब हुआ था, या फिर जो है किसी ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई, ये पूछ लेते हैं। कोई स्कीम है तो वो कब आई थी, और अन्य संबंधित जानकारी, अन्य विषय से संबद्धता, ये आप खुद डेवलप करते हैं। ये कई बार शुरू से नहीं सीख पाते हैं, लेकिन कई बार ये आप खुद डेवलप करते हैं। जब मल्टीपल टॉपिक्स पढ़ रहे हैं, लगातार स्टडी कर रहे हैं, विभिन्न सब्जेक्ट्स की स्टडी कर रहे हैं, तो एक दूसरे सब्जेक्ट को आप इंटरमिंगल करके कई बार स्टडी करने की कोशिश करते हैं। इसका उदाहरण अब मैं आपको देता हूं तो आप अच्छे से समझ पाएंगे ये जो स्ट्रक्चर है कैसे फॉलो हो सकता है। तो जीएस पेपर टू का है ये, इसमें कह रहे हैं भारत और ऑस्ट्रेलिया वर्तमान में एक व्यापक आर्थिक सहयोग समझौते पर बातचीत कर रहे हैं, जिसमें एक चैप्टर है श्रम, लेबर। मतलब इंडिया निगोशिएट कर रहा है ऑस्ट्रेलिया के साथ comprehensive economic cooperation agreement CECA पर, ठीक है। विभिन्न तरीके के एग्रीमेंट्स अलग अलग कंट्रीज के साथ भारत साइन करता है, जैसे E C T A, E C T A agreement होता है, ये सीका एग्रीमेंट पर बातचीत चल रही है। जैसे ऑस्ट्रेलिया के साथ हम एकटा साइन कर चुके हैं, इकोनॉमिक कोऑपरेशन और ट्रेड एग्रीमेंट, तो ये सीका पर बातचीत चल रही है। तो इसमें ऑस्ट्रेलिया की कुछ एजेंसीज हैं, जब भी कोई एग्रीमेंट होता है तो वहाँ की एजेंसीज यहाँ की एजेंसीज बातचीत करती हैं। ऑस्ट्रेलिया के पैनल ने, जो वहाँ की एजेंसी है उसके पैनल ने आरोप लगाया कि भारत में चाइल्ड लेबर को लेकर के स्थितियाँ अच्छी नहीं हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने जो चीज़ कोट की है वो ये है कि वाक फ्री नामक फाउंडेशन है, उसमें कह रहे हैं कि ये मॉडर्न स्लेवरी है, ये है वो है। इंडिया के आंकड़े क्या कहते हैं, हमने लिख दिया 2011 में, 2011 सेंसस के हिसाब से टोटल चाइल्ड पॉपुलेशन 5 से 14 साल के लोगों की कितनी है, two, two five nine point six million, इनमें से टेन पॉइंट वन मिलियन यानी कि टोटल चाइल्ड पॉपुलेशन का करीब थ्री पॉइंट नाइन परसेंट ये मेन वर्कर या मार्जिनल वर्कर के रूप में काम कर रहा था। अब इंडिया ने भी इसमें रिस्पॉन्स दिया है कि इंडिया जो है चाइल्ड लेबर को लेकर काफ़ी सक्रिय, इवन लेबर लॉज भारत में जो है उसके बारे में बताया गया है, जैसे bonder labour, bonded labour abolition act nineteen छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर इंश्योर करता है कि यूनियंस जो है किसी भी वर्कर के राइट्स का हरासमेंट ना करें। तो ऐसे ही जो मेन लोकस हमारा इसमें समझ में आता है, इस पूरी न्यूज़ में इंडिया क्या कह रहा है, ऑस्ट्रेलिया क्या कह रहा है, ज़्यादा ज़रूरी है बैकग्राउंड और जो लीगल फ्रेमवर्क अभी इस समय अवेलेबल है इंडिया के पास चाइल्ड लेबर से या फोर्स्ड लेबर से निपटने के लिए, उसके बारे में हमको स्टडी करना होगा। स्टडी क्या करना होगा, बेसिकली फैक्ट कलेक्ट करने होंगे यहाँ पे। अब आप सोच रहे होंगे हमको कैसे समझ में आएगा कि बाकी सारी चीज़ें नहीं ज़रूरी हैं, भारत में श्रम कानून संबंधी लीगल फ्रेमवर्क ही ज़रूरी है, उसमें भी सिर्फ फैक्ट कि कौन सा अधिनियम कब आया था, तो ये सब पीवाईक्यू देखने से आएगा। तो ये मैंने बताया कि जैसे जैसे स्टडीज़ में आगे बढ़ेंगे ना, उसी तरीके से आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि लेजिस्लेशन का जो ईयर है वो इंपॉर्टेंट है। बार बार आप देखेंगे पीवाईक्यू में ईयर पूछ रहा है, ये एक्ट कब आया उसका ईयर पूछ रहा है, ये एक्ट कब आया उसका ईयर, कई बार चार एक्ट दे देगा और आपसे क्रोनोलॉजी में लगाने को आएगा कि ये एक्ट्स आप क्रोनोलॉजी में लगाइए, वन टू थ्री फोर है कि थ्री फोर टू वन है, इस तरीके से। तो ये पढ़ते हुए आपको समझ में आएगा। इसकी नोट मेकिंग कैसे कर सकते हैं, आईएलओ को शामिल करते हुए labour regulations framework in India को शामिल करते हुए कैसे एक बेसिक नोट ऐसा बना सकते हैं जो हम आगे रिवाइज भी कर सकें। तो इस तरीके से आप नोट मेकिंग कर सकते हैं। ये मैं आपको एक मेथड दे रहा हूँ, जो जो ज़रूरी है वो नोट किया। जैसे Indian regulations on labour rights, overall labour rights को हमने ले लिया, केवल चाइल्ड लेबर की बात नहीं की, ओवरऑल लेबर से संबंधित जितने भी कानून हैं उनको हमने नोट कर लिया। ट्रेड यूनियन एक्ट कब आया था? 1926 में। Indian industries industrial employment standing order act 1946 आया था। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 आया था। फैक्ट्रीज एक्ट 1948, माइंस एक्ट उन्नीस सौ बावन, मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961, कोड ऑन वेजेस 2019 में भी पास हुआ है बहुत पार्लियामेंट के द्वारा, इसको प्रेसिडेंट असेंट मिला है अगस्त आठ उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को। Child labour prohibition regulation act 1986 में आया था, इसको अमेंड किया गया है 2016 में। इन्हीं अधिनियमों में से चार अधिनियम लेकर के आपको क्रोनोलॉजी में लगाने को भी पूछा पूछा जा सकता है यूपीपीएससी में, ये अधिनियम कब आए थे, या फिर किसी इंडिविजुअल अधिनियम का ईयर पूछ सकते हैं कि जो है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट कब आया था, इस तरीके से, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री का ही पार्ट भी बन सकता है। अब इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात कर लेते हैं। इंडियन इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच E C T A economic cooperation trade agreement कब साइन हुआ था? 2 अप्रैल 2022 को अस्तित्व में आया था, दिसंबर 2022 में। ज्वाइंट एक्सरसाइज हम लोग जो करते हैं ऑस्ट्रेलिया के साथ वो काकाडू और ऑस्ट्रा हिंद करते हैं, ठीक है। इंडिया जो है ये क्वाड का एक मेंबर है, फाउंडर मेंबर है क्वाड का, और क्वाड की जो एक्सरसाइज होती है उसको मालाबार बोलते हैं, ये आप नोट कर सकते हैं। ये थोड़ी सी जगह मैंने खाली छोड़ी है, खाली इसलिए छोड़ी कि बाकी कोई अदर डेवलपिंग इवेंट हुआ या फिर ऑस्ट्रेलिया के बारे में कोई न्यूज़ आती है, या फिर अगर आप कुछ स्टैटिक नोट करना चाहते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में, आप डेली करंट अफेयर पढ़ रहे थे ज्योग्राफी पढ़ते समय, आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में यहाँ पे कुछ जानकारी मिली, आप उसको यहाँ पे नोट कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया की कोई नदी चर्चा में आ गई बाद में, या फिर आपने स्टैटिक ही पढ़ा ऑस्ट्रेलिया में, बैरियर रीफ के बारे में पढ़ा, उसके बारे में आपने नोट कर लिया, ठीक है। आपने ऑस्ट्रेलिया के डेजर्ट के बारे में पढ़ा, उसके बारे में नोट कर लिया। रिवर्स के बारे में, मिनरल्स के बारे में, ऑस्ट्रेलिया में कौन कौन से मिनरल्स किस रीजन में पाए जाते हैं, ये सब इस तरीके से खाली जगह भी कई कई जगह जगह पर आप चाहें तो छोड़ सकते हैं बात के लिए। अब आईएलओ को इसमें देखिए, लेबर की बात हो रही तो लेबर संबंधित संगठन कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ। आईएलओ की स्थापना का वर्ष ये आपको मिसलेनियस पीडीएफ में ऑलरेडी मिल जाएगा, लेकिन इस तरीके से आपको रिवाइज करना चाहिए जो मैंने बताया था कि आप अन्य विषय संबद्धता कैसे बैठाएंगे। मुख्यालय इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में, एक सौ सत्तासी सदस्य देश इस समय। वर्तमान महानिदेशक महानिदेशक हैं गिलबर्ट एफ होंगबो जो कि टोगो से हैं, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन अभी आर एस पेपर में आया था, एक साल पहले जो आर एस पेपर हुआ था उसमें आया था। अब आईएलओ की बात चलिए तो आईएलओ के बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि जो ट्रीटी ऑफ वर्सलीस हुई थी ट्रीटी ऑफ वर्सलिस, जिससे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ था। उसमें एक टर्म ये भी था कि आईएलओ की स्थापना होगी। तो आईएलओ की स्थापना होती है 1919 में, लेकिन ये 1946 में यूएन का बॉडी बनता है, यूएन की एजेंसी ये बनता है 1946 में। आईएलओ की बात चल रही तो थोड़ा सा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से इसको जो है कोराबरेट करते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री में आईएलओ का सिग्निफिकेंस क्या है? मॉडर्न हिस्ट्री में जब आप नॉन कोऑपरेशन अराउंड पढ़ रहे होंगे event, non cooperation around event जो पढ़ रहे होंगे, 1919 में एक समिट हुई थी, पहली समिट हुई थी कह सकते हैं, पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी आईएलओ की, आईएलओ वॉशिंगटन कॉन्फ्रेंस। इसमें किसने पार्टिसिपेट किया था? भारत की तरफ से All India Trade Union Congress से एन एम जोशी ने पार्टिसिपेट किया था। इस तरीके से ये पी वाई क्यू है, UPPSC 2020 का है। इस तरीके से आपके नोट इनरिच होंगे और जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा नोट इनरिच होते जाएंगे। तो अगर पहले एक हफ्ते में नोट कर रहे हैं, थोड़ी थोड़ी खाली जगह भी छोड़ते रहिएगा। अब सेकंड न्यूज़ पे आ जाते हैं। यहाँ पर ट्रिम्स, ट्रिप्स के बारे में बेसिकली बात हो रही है। तो ट्रिप्स किससे संबंध है? डब्ल्यू टी ओ से। डब्ल्यू टी ओ के मेंबर्स ने अभी तीसवीं एनिवर्सरी यहाँ पर बनाई है ट्रिप्स पर एग्रीमेंट जो साइन हुआ था उसके लिए। आपको पता होना चाहिए या फिर धीरे धीरे आप सीखेंगे, मिसलेनियस की पीडीएफ में देखेंगे कि सीरीज ऑफ एग्रीमेंट्स जो हुए थे, करीब छः एग्रीमेंट्स हुए थे डब्ल्यू टी ओ के बनने से पहले। डब्ल्यू टी ओ के बनने से पहले जो ऑर्गेनाइजेशन या जो व्यवस्था अस्तित्व में थी उसको जी ए टी टी बोला जाता है, गैट, ठीक है। जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को माराकीश में हुए आ, कह सकते हैं एग्रीमेंट के बाद डब्ल्यू टी ओ अस्तित्व में आ जाता है। ट्रिप्स एग्रीमेंट के बारे में फिर बताया गया है कि किस तरीके से इवॉल्व होता है। पेरिस कन्वेंशन ये फर्स्ट स्टेप था इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को या इंटेलेक्चुअल वर्क को प्रोटेक्ट करने के लिए। फिर ये ट्रिप्स के बारे में थोड़ा सा दिया हुआ है कि कैसे ये काम करता है, फिर इसके चैलेंजेस दिए हुए हैं, ठीक है। फिर बाद में वे फॉरवर्ड दिया कैसे इसको कर सकते हैं। तो मेंस ओरिएंटेड कंटेंट ही ज़्यादा है, इससे PRELIMS वाला निकालते हैं। इस न्यूज़ में जो सबसे ज़रूरी पोर्शन है वो क्या है, ट्रिप्स के बारे में कि ये किससे संबंधित है, वाई एफ और आई पी आर। ये क्या है, क्या ये एक एग्रीमेंट है बेसिकली, ठीक है। इंपॉर्टेंस क्या है, one of the six agreements that led to the creation of W T O, यहाँ पर हमने स्पष्ट तौर पर लिख भी दिया है इसीलिए। अभी आईपी से संबंधित है, आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की बात हो रही है, तो किसी को अगर आईपी नहीं पता तो सबसे पहले उसको पता होना चाहिए। Intellectual property is associated with human brain applied for creativity and invention. Creativity and invention दो टर्म इंपॉर्टेंट है। Uh, various efforts in input of manpower, time, energy, skill, money are required to invent or create something as per law. Legal right or monopoly right are given to creator or innovator to harvest the economic benefit of their invention or creation. कहने का मतलब है कि अगर कोई इन्वेंशन करता है, कोई चीज़ का कोई आविष्कार करता है, तो उसको एक मोनोपोली मिलती है या फिर लीगल राइट मिलता है कि उस इन्वेंशन से जो भी पैसा वो बनाना चाहे या फिर जो अदर तरीके का बेनिफिट वो कमाना चाहे, इसका मोनोपोली उसके पास रहेगा, कोई दूसरा उससे छीन ना ले या फिर उसके क्रिएशन को चोरी ना कर ले।
बाकी डब्ल्यूटीओ के बारे में लिख दिया थोड़ा सा। एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को मराकीश समझौते के तहत अस्तित्व में आया था। 123 नेशंस ने इसको साइन किया था। 15 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को जी को इसने रिप्लेस कर लिया था, general agreement on trade and tariff. अभी भी देखिए मेरे ए फोर साइज़ के कागज़ में इतनी जगह बची हुई है कि दो टॉपिक आसानी से नोट किए जा सकते हैं। अगर कभी भी कोई देश के बारे में अगर चीज़ नोट कर रहे हैं, जैसे वियतनाम के बारे में अगली न्यूज़ है, तो वियतनाम का आपको मैप जरूर स्टडी करना है, ठीक है। मैप अपने रूम में ज़रूर लगा होना चाहिए, हर हर एस्पिरेंट के पास एक मैप तो होता ही है, होना चाहिए आपके पास, और उसको पढ़ना भी है, सिर्फ लगे के लिए, हम लगा लगाने के लिए नहीं होना चाहिए कि घर में लगा है या कमरे में लगा है या टेबल के पास लगा है, उसको पढ़ना भी है, अध्ययन करना है कि अगर वियतनाम चर्चा में है, वियतनाम के बारे में बाकी चीज़ें तो ठीक है, लेकिन रिवर्स कौन कौन सी वहाँ पे ज़रूरी वाली हैं, और क्या वहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट माउंटेन या वोल्केनो है, वो सीमा साझा कर रहा है, किस देश से सीमा साझा कर रहा है, या फिर किस नदी से, मतलब माफ़ कीजिएगा, किस ओशन से या किस सी से लगा हुआ है, वहाँ पर क्या कोई लोकल विंड भी बहती है, वहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट मिनरल्स भी पाए जाते हैं। हालांकि ज्योग्राफी में सब अलग से पढ़ना है, लेकिन जब आप ज्योग्राफी पढ़ चुके होंगे तब डेली करंट अफेयर में जो चीज़ आएगी उससे आप रिवाइज करेंगे। इस तरीके से जो है नोट मेकिंग की जाएगी और इस तरीके से की जानी चाहिए। वियतनाम के बारे में जैसे इसमें बात कर रहे हैं हम लोग, वियतनाम को आपको अपने मैप में देखना चाहिए। वियतनाम की जो कैपिटल है वो हनोई है, हनोई, ये आपको लर्न करना है। ये किसको फेस कर रहा है अपने ईस्टर्न साइड में, साउथ चाइना सी को। बॉर्डर किसको कर रहा है, कैम्बोडिया को कर रहा है, लाओस को कर रहा है और चाइना को भी बॉर्डर कर रहा है। तो ये आपको इसमें लर्न करना है। तो इस तरीके से आपको डेली पाँच छः घंटे की स्टडी अब शुरू कर लेनी चाहिए। प्रारंभिक परीक्षा हो यानी PRELIMS एग्जाम या मुख्य परीक्षा MAINS एग्जाम हो, दोनों की ही अप्रोच अलग अलग होती है, लेकिन स्टडी दोनों में ही आपको कॉम्प्रिहेंसिवली करना पड़ेगा। तो लोग MAINS ग्रुप में आपको हमने बता दिया कि आपको सेकंड स्टेज ऑफ प्रिपरेशन में MAINS का देखना शुरू कर देना चाहिए। बाकी कोई भी आपका डाउट है, जो लोग फुल paid group में है वो अपना डाउट कहाँ पूछेंगे, मैंने बताया आप अपने डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में अपना डाउट पूछेंगे और विद इन सिक्स आवर्स एडमिन आपको रिस्पॉन्ड करके आपका डाउट सॉल्व करने का पूरा प्रयास करेंगे। आपको वीडियो फॉर्मेट में, पिक फॉर्मेट में, जैसे भी पॉसिबल होगा आपको डाउट सॉल्व करके देंगे। आपका डाउट बशर्ते UPPSC prelim syllabus से संबंधित होना चाहिए। अगर आपका डाउट ऐसे ग्रुप का है जिसमें डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट नहीं है, जैसे टेस्ट सीरीज वाला ग्रुप है या फिर ओनली स्टडी मटेरियल वाला ग्रुप है, तो आप इस गिवन नंबर पर स्क्रीनशॉट के साथ अपना डाउट भेज सकते हैं। 24 आवर्स के भीतर इस डाउट को भी सॉल्व करने का पूरा प्रयास हमारी टीम करेगी। अच्छा, पीवाईक्यू के बारे में आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जितने भी studyforcivilservices की पीवाईक्यू कंपाइलेशन है, एक ही है हमने दिया है, टॉपिक वाइज है और एक आपको दिया है अब पेपर वाइज। तो पहले पेपर वाइज देखिएगा फर्स्ट स्टेज ऑफ प्रिपरेशन में, सेकंड स्टेज में टॉपिक वाइज जो दिया है वही पढ़िएगा। यहाँ पे अदर कोई पब्लिकेशन की बुक ना पूछिएगा हमसे, ना ही कोई हम रिकमेंड करते हैं, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है। कई सारे नॉन रिलेवेंट पीवाईक्यू डाले हैं, अदर स्टेट पीसेस के और अदर एग्जाम के भी पीवाईक्यू उसमें ऐड कर दिए हैं, जो कि ज़रूरी नहीं है। अच्छा, कई मिथ भी जुड़े हुए हैं इससे, तो आप समझ लीजिए कि पिछले 10 साल के पीवाईक्यू कंप्लीट करके जो सिलेबस कंप्लीट करने का सपना देख रहे हैं आप भूल जाइए। सिलेबस का एक भाग है पीवाईक्यू, syllabus समझने में हेल्प करते हैं आपके पीवाईक्यू, लेकिन पीवाईक्यू से पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं किया जा सकता है। तो पीवाईक्यू आपको विषयों को समझने में हेल्प करेगा, हमारे स्टडी मटेरियल को कंप्लीट करने में हेल्प करेगा और विभिन्न तरीके से आपको लाभ पहुंचा सकता है, लेकिन सिर्फ पीवाईक्यू के भरोसे आप अपना प्रीलिम्स का एग्जाम क्लियर नहीं कर सकते हैं, इसको समझिए और जो स्ट्रैटेजी बनाई गई है उसी हिसाब से फॉलो करना यहाँ पे शुरू कर लीजिए।